Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brains, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से class 12 तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है। और आज हम क्या देखने वाले हैं? आज हम देखने वाले हैं अपने एमसीक्यू क्वेश्चन जो कि अपने Chapter 7 P-Block Eleme में ग्रुप 16 से हैं। इससे पहले मैं ये बता दूं, मैंने इससे पहले क्या दिखाया था। हमने P-Block Eleme जो कि काफी बड़ा टॉपिक है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और पी ब्लॉक जो कि इनऑर्गेनिक Chemistry से बिलोंग करता है, इसमें एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं टोटली। आप चाहे आप टर्म 1 एग्जाम की बात करें, चाहे आप नीट की बात करें, चाहे आप आईआईटी जेईई मेंस की बात करें, एज इट इज आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब बात क्या है, हमने इससे पहले ग्रुप 15 का वन शॉट वीडियो देखा, हमने ग्रुप 16 का वन शॉट वीडियो देखा, ग्रुप 15 के हमने 100 एमसीक्यू करे, चैप्टर के नहीं, ग्रुप 15 के 100 एमसीक्यू करे, और मैं आज आपके सामने ग्रुप 16 के एमसीक्यू लेके आया हूं। तो बेटा शुरू हो जाइए, फुल एनर्जी फुल जोश के साथ आज की कहानी को शुरू करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन अपने सामने क्या है। देखते हैं पहला क्वेश्चन अपने सामने क्या है। Which of the following, which of the following, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है विच ऑफ द फॉलोइंग। इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। जैसे सीबीएसई ने अपना सैंपल पेपर लॉन्च कर दिया है कि जो एमसीक्यू क्वेश्चन आने वाले हैं टर्म 1 एग्जाम में, आप चेक करोगे, मेरे क्वेश्चन उठाओगे और सैंपल पेपर देखोगे, एज इट इज आपको मिल जाएंगे। क्लियर है? चलो आपके लिए वन शॉट वीडियो भी मैं लेके आ चुका हूं, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए किसी भी टॉपिक में, बस आप फॉलो करते चलो, बस आप फॉलो करते चलो। क्वेश्चन 1 है, which of the following are peroxides of sulphur. Peroxides of sulphur का मतलब क्या है, क्या होना चाहिए? परऑक्साइड बॉन्ड होना चाहिए, परऑक्साइड बॉन्ड होना चाहिए या परऑक्साइड लिंकेज प्रेजेंट होनी चाहिए। क्या होती है परऑक्साइड लिंकेज? O two minus two, जिसमें एक ऑक्सीजन पे माइनस वन, एक ऑक्सीजन पे माइनस वन पाया जाता है। चलिए सबसे पहला दिया है अपने पास H two S O five, H two S O five structure बनाओ। सल्फर ग्रुप 16 का मेंबर होता है, वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन? वैलेंस शेल में 6 इलेक्ट्रॉन। ग्रुप 16 का मेंबर है तो वैलेंस शेल में 6 इलेक्ट्रॉन। पढ़ ही रहे हैं ग्रुप 16 के बारे में। चलिए अब देखिए सल्फर का बर्थडे मनाएंगे, ऑक्सीजन की टोपी बनाएंगे, सल्फर का बर्थडे मनाएंगे, ऑक्सीजन की टोपी बनाएंगे। ये इधर आ गया ओ ओ एच और इधर आ गया ओ एच। क्या आप देख पा रहे हैं? H two, H two S O five, एक दो तीन चार पांच, इसे हम कहते हैं कैरो एसिड भी, इसे हम कहते हैं कैरो एसिड भी। क्या कहते हैं? कैरो एसिड भी कहते हैं। इसमें क्या पाई जाती है? इसमें क्या पाई जाती है? इसमें परऑक्साइड लिंकेज। कहां दिख रही है आपको peroxide linkage? This is peroxide linkage, this is peroxide linkage, this is peroxide linkage. काफी इंपॉर्टेंट है। चलो दूसरी चीज, दूसरी चीज, दूसरा एसिड देखते हैं, H two S two O eight, इसे कहते हैं परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड। इसे क्या नाम दिया जाता है? परऑक्सो, नाम में ही छुपा है, परऑक्सो डाई सल्फ्यूरिक एसिड, डाइसल्फ्यूरिक एसिड क्या होता है? परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, ध्यान दीजिएगा, परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं, सल्फर वैलेंसी कितनी?
छह, ये बना दिया, यहां लगा दिया ओ, यहां लगा दिया एच। दूसरा सल्फर वैलेंसी कितनी, छह, वैलेंसी कितनी, छह, यहां लगा दिया ओ, यहां लगा दिया ओ, यहां लगा दिया ओ एच। आप देखिए तीन ऑक्सीजन इधर, तीन ऑक्सीजन इधर, टोटल छह ऑक्सीजन होगा, दो ऑक्सीजन बाकी रहेगा। इनने बना लिया अपनी क्या, पर ऑक्साइड लिंकेज। इनने क्या बना लिया अपनी peroxide linkage. This is our peroxide linkage, peroxide linkage, this is peroxide linkage. नाम में भी छुपा हुआ था पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, नाम में भी छुपा था पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, जिसमें ऑक्सीजन पे कितना चार्ज है, माइनस वन चार्ज है। तो आंसर क्या होना चाहिए, फर्स्ट। आंसर क्या होना चाहिए, फर्स्ट, कि आपके पर ऑक्सो एसिड सल्फर के कौन से हैं, फर्स्ट है और, अ, वो H two S O five और H two S two O eight. Simple question है, स्ट्रक्चर बनाते आना चाहिए, स्ट्रक्चर बनाते आना चाहिए। ग्रुप 16 के वीडियो वन शॉट पहले देख लेना, मैं पहले लॉन्च कर चुका हूं वन शॉट वीडियो। चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, hot concentrated H two S O four, ठीक है, act as a moderately strong oxidising agent, as it is NCERT से लिया है, ठीक है। It oxidizes both metal and non metal, ये दोनों मेटल और नॉन मेटल से रिएक्शन करता है। Which of the following element, ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो ऑक्सीडाइज होगा कंसंट्रेटेड H two S O four से इनटू टू गैसियस प्रोडक्ट। बहुत important line, into two gaseous product. ऐसा कौन सा, आ, आ, एलिमेंट है जो कंसंट्रेटेड H two S O four से रिएक्शन करेगा और बनाएगा दो गैसियस प्रोडक्ट। हमेशा याद रखना, हमने कॉपर के साथ करी है, सल्फर दिया है, का-, कार्बन दिया है, जिंक दिया है। अगर मैं कार्बन की रिएक्शन करूं, ध्यान देना, कंसंट्रेटेड H two S O four के साथ, कंसंट्रेटेड H two S O four के साथ, कंसंट्रेटेड H two S O four के साथ, तो मुझे मिलता है पहले तो सी ओ टू। क्या मिल गया मुझे? सी ओ टू। इसके अलावा मुझे मिलता है टू एस ओ टू। क्या मिलता है? Two S O two. इसके अलावा मुझे क्या मिलता है? इसके अलावा मुझे क्या मिलता है? मुझे मिलता है टू एच टू ओ। अगर आप देख पाएंगे कि कार्बन भी गैस है, एस ओ टू भी गैस है, तो आंसर क्या होना चाहिए? आंसर क्या होना चाहिए? कार्बन वो एलिमेंट है जब वो कंसंट्रेटेड H two S O four से रिएक्शन करेगा तो दो गैसियस प्रोडक्ट देगा, दो गैसियस प्रोडक्ट देगा। बहुत important, as it is NCERT में दिया है, दो गैसियस प्रोडक्ट देगा, तो answer should be carbon. Answer क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए कार्बन। कार्बन बोलो क्या होना चाहिए? कार्बन। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? चलो बाकी सब में SO2 मिलेगी, सिर्फ कार्बन के केस में क्या देखने मिलेगा? CO2 और SO2 दोनों देखने मिलेगी। Next question, in the reaction, in the reaction, ठीक है, आपके पास टू के आई दिया हुआ है, एच टू ओ दिया है। अब अगर आपको पता हो ओजोन, ओजोन एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो सामने वाले को ऑक्सीडेशन करता है। यहाँ आयोडीन माइनस वन है, इसका ऑक्सीडेशन करने के बाद ए क्या मिलेगा? तो याद रखना जो के आई है वो कन्वर्ट हो जाता है आयोडीन में। आयोडीन कितना है? जीरो। तो माइनस वन से कहाँ जा रहा है? माइनस वन से कहाँ जा रहा है? जीरो। मतलब आप देखिए माइनस वन से कहाँ जा रहा है? जीरो। ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब दिस इज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, सामने वाले का कराएगा ऑक्सीडेशन। तो द कंपाउंड ए, जो ए बना वो क्या है? सब एनसीईआरटी की इक्वेशन उठाइए ताकि अप्रोच क्लियर हो सके, अप्रोच क्लियर हो सके। जो कंपाउंड ए बना वो क्या है? ए बना वो क्या है? आयोडीन है। ए बना वो क्या है? आयोडीन है। जल्दी आइए, जो कंपाउंड ए बना वो क्या है? आयोडीन है। कहां मिलेगा आपको ये देखने क्वेश्चन? ओजोन की रिएक्शन में देखने मिलेगा, ओजोन की रिएक्शन में देखने मिलेगा। चलिए सर, चलिए सर आगे बढ़ाते हैं क्वेश्चन को, स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना। अगला है द ओजोन लेयर। जो ओजोन लेयर होती है फॉर्म्स नेचुरल इन स्ट्रेटोस्फीयर। ध्यान दीजिए, मान लीजिए ये मैं हूं धरती पे, अपनी भारत माता की धरती पर खड़ा हूं, ठीक है। इस भारत माँ की धरती पे जहां मैं खड़ा हूं उससे करीब 20 किलोमीटर ऊपर, उससे करीब 20 किलोमीटर ऊपर, 20 किलोमीटर ऊपर मेरे पास है, मेरे पास है 20 किलोमीटर ऊपर क्या? स्ट्रेटोस्फीयर। क्या है? स्ट्रेटोस्फीयर। क्या है? स्ट्रेटोस्फीयर। अगर आप ये स्ट्रेटोस्फीयर देख रहे होंगे तो इसमें क्या पाई जाती है? एक ऐसी ब्लू कलर की गैस पाई जाती है, ब्लू कलर की गैस पाई जाती है जिसे अपन क्या नाम देते हैं? पेल ब्लू कलर की गैस पाई जाती है जिसे अपन क्या नाम देते हैं? ओजोन नाम देते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम क्या होता है? सन से आने वाले, सन से आने वाले यूवी रेस को रोकना। इसका काम क्या होता है? सन से आने वाले यूवी रेस को रोकना, यूवी रेस को रोकना। एक कंबल का काम करती है, ब्लैंकेट का काम करती है, यूवी रेस को रोकना। तो the ozone layer forms natural in stratosphere. अब ये ओजोन लेयर नेचुरली फॉर्म होती है। कैसे फॉर्म होती है? नेचुरली फॉर्म, फॉर्म होती है कहां पे? स्ट्रेटोस्फीयर में। कैसे फॉर्म होती है समझना, ध्यान देना। The interaction of CFC with oxygen नहीं, the interaction of UV radiation. ये जो यूवी रेडिएशन सन से आ रही है, यूवी रेडिएशन सन से आ रही है, वो इंटरेक्ट करेंगी ऑक्सीजन के साथ, इंटरेक्ट करेंगी ऑक्सीजन के साथ, ठीक है। और ओजोन का बनना एक तो एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है, एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है, और आपके किसका फॉर्मेशन होगा? ओजोन का फॉर्मेशन होगा। बोलो क्लियर है? आइए यहां तक। तो the interaction of UV radiation with oxygen forms ozone. चलो बढ़ाता हूं आगे। नेक्स्ट है मेरे पास the oxy acid of sulphur. Sulphur के बहुत सारे ऑक्सी एसिड होते हैं, जैसे अपन ने देखा sulphurous acid, sulphuric acid, peroxo di sulphuric acid, pyrosulphuric acid, caro acid, ठीक है। अब आपके पास दिया the oxy acid of sulphur that contain a lone pair, जिसमें लोन पेयर पाया जाता है of electron on sulphur, on sulphur. चलो देखते हैं सल्फ्यूरस एसिड। सल्फ्यूरस एसिड क्या होता है जल्दी बताइए। H two S O three. चलो मैंने सल्फर बनाया, वैलेंसी कितनी, एक दो तीन चार पाँच छः, एक से ऑक्सीजन जुड़ गया, एक से ओ एच जुड़ गया, एक से ओ एच जुड़ गया। क्या इसमें हो गया H two S O three? Yes sir हो गया। क्या लोन पेयर पाया जा रहा है? यस सर लोन पेयर पाया जा रहा है। तो the oxy acid of sulphur that contains a lone pair of electron on sulphur, answer तो हो गया सल्फ्यूरस एसिड। मैं सल्फ्यूरिक एसिड की बात करूं, सल्फ्यूरिक एसिड क्या होता है? H two S O four होता है, यस सर होता है। चलो अगर सल्फ्यूरिक एसिड की बात करें तो ये देखो, ये जो एक ऑक्सीजन था लोन पेयर से जुड़ गया, ये जुड़ गया, इनका बर्थडे बनना शुरू हो जाएगा, टोपी पहना दी अपन ने, ये ओ एच, ये O H, this is sulphuric acid. What is peroxodisulphuric acid? This is H two S two O eight. याद करते चलना, ये होता है ओ एच, ये एस, सल्फर का बर्थडे बनाया, टोपी पहनाई, चलो नीचे पजामा पहनाया, पजामा पहनाया उसको, ये peroxide bond, peroxide bond, sulphur का बर्थडे बनाया, टोपी पहनाई, नीचे पजामा पहनाया नया, ये O H, this is peroxodisulphuric acid. Pyrosulphuric acid जिसे एक और नाम दिया जाता है ओलियम, ओलियम क्या होता है? H two S two O seven. क्या होता है? H two S two O seven. अगर इसको अपन देखेंगे तो ये देखो ओ बर्थडे बनाया, टोपी पहनाई, पजामा पहनाया, पजामा पहनाया, ओ एच, ये ओ, सिर्फ एक ऑक्सीजन कम करना है, टोपी पहनाई, पजामा पहनाया, ये O H, this is H two S two O seven, this is H two S two O seven. तो आंसर क्या होना चाहिए? The oxy acid of sulphur that contain a lone pair of electron on sulphur is sulphurous acid H two S O three. Clear है? क्लियर है? यस सर क्लियर है। बनाओ, स्क्रीनशॉट मारो, हर चीज अच्छे से करेंगे बेटा, मैं तो पूरा करा दूंगा। आप नीट जेई जो देंगे सब निकलेगा, जो देंगे सब निकलेगा। एमसीक्यू उसमें क्या आने वाले, जो टर्म वन एग्जाम में आने वाले हैं वैसे ही उसमें भी आने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, the acidity of diprotic acid in aqueous solution increase in the order H two S, H two S E, H two T. चलो देखते हैं। अगर आपको पता हो कि अपने हाइड्राइड्स हैं H two S, H two S E और आपके पास है एच टू टी ई, इसमें हम सल्फर छोटा है तो एस एच बॉन्ड लेंथ कैसी होगी? छोटी होगी। सेलेनियम बड़ा है तो एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ बढ़ गई, S E H bond length बढ़ गई। टेल्यूरियम और बड़ा है तो ये बॉन्ड लेंथ और बढ़ गई। अब जो जितनी आसानी से हाइड्रोजन आयन दे दे, जो जितनी आसानी से हाइड्रोजन आयन दे दे वो उतना अच्छा एसिड। या बॉन्ड लेंथ ज्यादा है तो ये आसानी से हाइड्रोजन आयन दे देगा, आसानी से हाइड्रोजन आयन दे देगा और अच्छा एसिडिक कैरेक्टर शो करेगा, अच्छा खासा एसिडिक कैरेक्टर शो करेगा। नीचे जाने पे एसिडिक कैरेक्टर क्या होता है? बढ़ता है। क्यों? क्योंकि एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ नीचे जाने पे क्या होती जा रही है? एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ नीचे जाने पे क्या होती जा रही है? बढ़ती जा रही है। एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ नीचे जाने पे क्या होती जा रही है? बढ़ती जा रही है। क्या बढ़ती जा रही है? एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ नीचे जाने पे क्या हो रही है? बढ़ रही है। तो जो जितनी आसानी से हाइड्रोजन आयन दे वो उतना अच्छा एसिड। तो आंसर क्या होना चाहिए? एच टू एस, फिर एच टू एस ई, फिर एच टू टी। आंसर होना चाहिए फर्स्ट। आंसर क्या होना चाहिए? फर्स्ट।
चलो चलो बढ़ाता हूं आगे, बढ़ाता हूं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं। Which of which is the correct thermal stability order of H2E? Element क्या है? Oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium. चलो देखते हैं। देखो मगर प्यार से, हाँ हाँ हाँ, आराम से देखो, आराम से। एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ, चलो बॉन्ड लेंथ की बात कर रहा हूं। एलिमेंट हाइड्रोजन या ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में कम, सल्फर हाइड्रोजन के बीच में बढ़ गई, सेलेनियम हाइड्रोजन के बीच में और बढ़ गई, टेल्यूरियम हाइड्रोजन के बीच में और बढ़ गई, पोलोनियम हाइड्रोजन के बीच में और बढ़ गई। नीचे जाने पे बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है। अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है तो बॉन्ड की स्टेबिलिटी, बॉन्ड की स्टेबिलिटी या मैं ये कहूं थर्मल स्टेबिलिटी, थर्मल स्टेबिलिटी क्या हो रही होगी खुद ही बताइएगा। अगर बॉन्ड छोटा है, अगर बॉन्ड छोटा है तो सुनना ये ज्यादा स्टेबल है। पास पास, तुम पास आए यूं मुस्कुराए, हमने न जाने क्या सपने सजाए, लेकिन जैसे ही तुम दूर गए हम अनस्टेबल हो गए। तुम पास थे हम स्टेबल थे। बॉन्ड लेंथ जब दो लोग पास होते हैं ना, जब दो लोग पास होते हैं ना, है ना, समझ रहे हो भावनाओं को, जब दो लोग पास होते हैं तो ज्यादा स्टेबल होते हैं, लेकिन दूर चले जाते हैं तो स्टेबिलिटी घटती जाती है। तो बॉन्ड की स्टेबिलिटी या थर्मल स्टेबिलिटी नीचे जाने पे क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। सबसे ज्यादा स्टेबल कौन देखने मिलेगा? H two O, H two S, H two S E, H two T और एच टू पी ओ। तो भैया ऑर्डर क्या होना चाहिए? ये तो गलत, सल्फर ये भी गलत, ऑक्सीजन सल्फर, ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होना चाहिए, oxygen sulphur selenium tellurium polonium, yes. तो थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या होगा? डी। क्या होगा ऑर्डर? डी। कॉन्सेप्ट अपने, तरीका अपना, पहले वन शॉट वीडियो देखना जरूरी है, याद रखिएगा। मैं तो एक ही बात कह रहा हूं, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वन शॉट वीडियो, ठीक है। चलो आगे बढ़ाते हैं कहानी को, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। Which of the following does not give oxygen on heating? कौन, which of the following does not give oxygen on heating? कौन हीटिंग पे ऑक्सीजन नहीं देगा? चलो चेक करते हैं। K2Cr2O7 की बात करें, K2Cr2O7 हमें क्या देता है? K2Cr2O7, K2Cr2O7 तो ऑक्सीजन देता है, बिल्कुल देता है सर, ये ऑक्सीजन देगा। NH4 whole twice Cr2O7 ये हमें देगा nitrogen plus Cr2O3, Cr2O3 plus plus four H two O. ओ हो हो, याद रखना ये हमें नहीं देगा ऑक्सीजन। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है AIPMT में जब होती थी, अब तो नीट होने लगी है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये नहीं देगा। क्लोरेट, क्लोरेट नाइट्रेट परमैंगनेट हमेशा देते हैं, ये भी ऑक्सीजन देगा। एनसीईआरटी एक ही बात कहती है कि अगर आप क्लोरेट को गर्म करोगे, नाइट्रेट को गर्म करोगे, परमैंगनेट को गर्म करोगे, आपको हमेशा ऑक्सीजन मिलेगी। लेकिन ये तो पोटेशियम अमोनियम डाइक्रोमेट है, अमोनियम डाइक्रोमेट हमेशा क्या देता है? नाइट्रोजन गैस देता है, सी आर टू ओ थ्री देता है और फोर एच टू ओ। तो आंसर होगा बी।
आंसर होगा बी। क्लियर है? बढ़े आगे, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है it is it is possible to obtain oxygen from air. Air में दो ही कंपोनेंट सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, एक होता है नाइट्रोजन जो कि 78% होता है और एक होता है ऑक्सीजन जो कि कितना होता है आपका 21% होता है। अब हम एयर से इनको प्राप्त कर सकते हैं। क्या करें, एयर का सबसे पहले लिक्विफैक्शन करें, उसके बाद फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर दें, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर दें। तो from air by fractional distillation, because क्योंकि इसके बॉइलिंग पॉइंट, इसका बॉइलिंग पॉइंट में ये कितने पे मिलेगा अपने को, ये मिल जाएगा हमें 77 केल्विन पे, ये मिल जाएगा हमें 90 केल्विन पे। वजह क्या है, oxygen is, is in a different group, नहीं ये बिल्कुल नहीं है वजह। Oxygen is more reactive than nitrogen, ये भी वजह नहीं है। Oxygen has higher boiling point than nitrogen, higher boiling point than nitrogen. Yes, answer should be C, answer should be C. Oxygen का बॉइलिंग पॉइंट कैसा होता है, ज्यादा होता है नाइट्रोजन की तुलना में। नाइट्रोजन हमें, अ, 77 केल्विन पे मिलेगा, ऑक्सीजन हमें 90 केल्विन पे मिल जाएगा। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन और लिक्विफैक्शन के बाद एनसीईआरटी की पहली लाइन दी हुई है, जैसे ही आप ऑक्सीजन और नाइट्रोजन पढ़ेंगे, जैसे ही आप ऑक्सीजन नाइट्रोजन पढ़ेंगे। क्लियर है? चलो मारो स्क्रीनशॉट, मारते चलो, खिचिक खिचिक, टेक्नोलॉजी का जमाना है, खिचिक खिचिक। नेक्स्ट, नेक्स्ट है अपना मैच द फॉलोइंग, आपको मैच करना है फॉलोइंग को। सीओ, मैंने आप ही को बताया था सीओ एनओ एन टू ओ, याद करिए C O N O N two O, यही तीन न्यूट्रल ऑक्साइड हैं जो हमें Chemistry में पढ़ने हैं। तो C O N O N two O ये कैसे होगा, neutral oxide. B A O, B A O group 1 के ऑक्साइड और ग्रुप 2 के oxide, metallic oxide low oxidation state में, लो ऑक्सीडेशन स्टेट में, लो ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा कैसे होते हैं, लो ऑक्सीडेशन स्टेट में हमेशा बेसिक होते हैं। इसको छोड़ दो, तुम बेटा एम्फोटेरिक हो, तुम एम्फोटेरिक हो ग्रुप 1 और ग्रुप 2 में तुम एक्सेप्शन हो, बाकी सारे बेसिक हैं, ये सारे बेसिक हैं। Metal in low oxidation state basic होता है। चलो A L two O three, this is amphoteric oxide, और metal in higher oxidation state तुम प्लस सेवन में, ओ सॉरी नॉन मेटेलिक ऑक्साइड हमेशा कैसे होता है, एसिडिक, ये नॉन मेटल है हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो ए का सेकंड ये आ गया, बी का फर्स्ट ये आ गया, सी का फोर्थ ये आ गया, डी का थर्ड ये आ गया। Answer should be B. Answer क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। जल्दी आइए, आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। जल्दी आइए।
चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं। चलो जी नेक्स्ट है अपना the angular shape of ozone molecule consist of. Ozone को अगर आप देखोगे तो आपको ऐसा देखने मिलेगा, ये ओजोन का मॉलिक्यूल है, ये ओजोन का मॉलिक्यूल है। अगर आप देखेंगे तो इसमें कितने सिग्मा कितने पाई देखने मिलेंगे, ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड और ये पाई बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड, दो सिग्मा और एक पाई देखने मिलेगा, दो सिग्मा और एक पाई देखने मिलेगा। तो आंसर क्या होगा, बी होगा। बॉन्ड एंगल कितना होगा, बॉन्ड एंगल होगा 117 डिग्री। और याद रखना इसमें रेजोनेंस पाया जाता है, कभी यहाँ डबल बॉन्ड तो यहाँ सिंगल, कभी यहाँ सिंगल देखने मिल जाएगा, कभी यहाँ डबल बॉन्ड। और इसकी दोनों बॉन्ड लेंथ, दोनों बॉन्ड लेंथ कैसी होती है, बराबर होती है। कैसी होती है, बराबर होती है। ये कहानी भी याद रखना, ये कहानी भी याद रखना। तो इसमें दो सिग्मा और एक पाई बॉन्ड पाए जाते हैं, इसमें दो सिग्मा और एक पाई बॉन्ड पाए जाते हैं। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है which of the following oxo acid of sulphur. कौन सा ऑक्सो एसिड है सल्फर का जिसमें ओ ओ लिंकेज है? ओ ओ लिंकेज का मतलब क्या है, अब भी बताया था मैंने, पर ऑक्साइड लिंकेज है, जिसमें क्या है, पर ऑक्साइड लिंकेज है, पर ऑक्साइड लिंकेज है। अब देखते हैं सल्फ्यूरस एसिड में बिल्कुल नहीं, देख चुके हैं। सल्फ्यूरिक एसिड में बिल्कुल नहीं, पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड में पाई जाती है, नाम में ही छुपा है, पर ऑक्सो, पर ऑक्साइड लिंकेज पाई जाएगी। तो answer should be C. Answer क्या होना चाहिए, सी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए, सी होना चाहिए। क्लियर है? बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की तरफ। पायरोसल्फ्यूरिक एसिड इसमें नहीं पाई जाती, जिसे ओलियम नाम देते हैं, जिसे हम क्या नाम देते हैं, ओलियम नाम देते हैं। लिया स्क्रीनशॉट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा। नेक्स्ट है identify the correct formula of oleum. मैंने अब भी बताया ओलियम का करेक्ट फॉर्मूला। ओलियम क्या होता है, जिसे हम पायरोसल्फ्यूरिक एसिड भी कहते हैं, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड भी कहते हैं, जिसे हम पायरोसल्फ्यूरिक एसिड भी कहते हैं। इसका फॉर्मूला क्या होता है, H two S two O seven, H two S two O seven. तो आंसर क्या होना चाहिए, ए। आंसर क्या होना चाहिए, ए। ओलियम का जनरल फॉर्मूला होता है H two S two O seven. तो आंसर क्या होना चाहिए, ए। चलो next question, next question, which of the following is radioactive in nature? Oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium. याद रखना ग्रुप 16 में कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, ग्रुप 16 में कौन कौन से आते हैं, oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium. इनमें से पोलोनियम एक ऐसा एलिमेंट है जो नीचे पाया जाता है और रेडियो एक्टिव होता है नेचर में, रेडियो एक्टिव होता है नेचर में। एनसीईआरटी की लाइन उठाई है मैंने, उससे क्वेश्चन बना के दिया। तो आंसर क्या होगा, <clears throat> polonium. Polonium is radioactive in nature. Polonium कैसा है, रेडियो एक्टिव है नेचर में। बढ़े आगे, बढ़े आगे। पोलोनियम कैसा है, रेडियो एक्टिव है नेचर में। चलिए Next, which of the following element has highest tendency of catenation? Group 16 में कैटिनेशन की टेंडेंसी किसमें सबसे ज्यादा पाई जाती है? तो याद रखिएगा कैटिनेशन की टेंडेंसी कार्बन के बाद सिलिकॉन, सिलिकॉन के बाद सल्फर, फिर फास्फोरस, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन। तो याद रखो ग्रुप 16 में सबसे ज्यादा किसमें देखने मिल रही है? सल्फर में देखने मिल रही है। किसमें देखने मिल रही है? सल्फर में। तो आंसर क्या होगा? सल्फर। याद रखने का तरीका इस जिंगल को, कैटिनेशन टेंडेंसी के ऑर्डर को, सपने आते हैं ना तो कैसी कैसी सपनों सपनों सपनों, आज के बाद याद रहेगा। जैसे ग्रुप 15 की बात आती है तो ग्रुप 15 में नाइट्रोजन होता है, ग्रुप 16 की बात आ रही है इसमें सल्फर होता है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। This is Anurag Baghel special trick. कैसी, एक बार कैसी सपने आते हैं ना, कैसा सपना था भूल गया भूल गया, तो कैसी सपनों, तो answer should be sulphur, answer should be sulphur, answer should be sulphur. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है which of the following one point product is formed by the reaction of sulfur dioxide with chlorine in presence of sunlight? Sunlight की प्रेजेंस में किसके क्या बनेगा? आपको मिलेगा SO2Cl2। क्या मिलेगा? SO2Cl2। तो आंसर शुड बी बी। क्या मिलेगा? SO2Cl2। आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। Which of the following one point product is formed by the reaction of sulfur dioxide with chlorine? NCERT की एज इट इज SO2 में रिएक्शन दी हुई है। SO2Cl2, the product is formed by the, uh, SO2 with chlorine in presence of sunlight. चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन है the bond angle is minimum for. Bond angle किसके लिए मिनिमम होगा? आपके पास H2O है, H2S है, H2SE है, H2TE है। लॉजिक समझना, H2O की बात करोगे, H2O की बात करोगे तो ध्यान दीजिएगा इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा। फिर आप बात करेंगे किसकी? H2S की, H2S की बात करेंगे, आप बात करेंगे H2SE की बात करेंगे और आप बात करेंगे H2TE की बात करेंगे। तो नीचे जैसे जैसे जाते जाते हैं इसमें बॉन्ड एंगल 104.5 डिग्री होता है, इसमें 93, इसमें 92 और इसमें 91 समथिंग होता है। नीचे जैसे जैसे जाते हैं बॉन्ड एंगल क्या होता है? बॉन्ड एंगल क्या होता है? डिक्रीज होता है। बॉन्ड एंगल क्या होता है? डिक्रीज होता है। क्यों? क्योंकि ध्यान दीजिएगा ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा होती है, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर इधर आ गए, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन बढ़ गया और बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा देखने मिला। बॉन्ड एंगल नीचे जाने पर हाइड्राइड में घटते हैं क्योंकि electronegativity of central atom of central atom क्या होती है? डिक्रीज होती है। क्या होती है? डिक्रीज होती है। तो ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते जाओगे बॉन्ड एंगल घटते जाएंगे क्योंकि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑफ सेंट्रल एटम क्या होती जाएगी? डिक्रीज होती जाएगी। तो सबसे ज्यादा किसमें देखने मिलेगा? मिनिमम, मिनिमम किसमें देखने मिलेगा? H2T में देखने मिलेगा। Bond angle is minimum in which case? H2TE, H2TE। This is question number 17। Clear है? क्लियर है? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है, समझना। अभी आपने सैंपल पेपर देखा, आपको पता चल गया किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। मैंने सारी वैरायटी आपके लिए रखी हुई है। Oxygen exhibit anomalous behaviour, group का जो पहला मेंबर होता है वो एनोमलस प्रॉपर्टी दिखाता है। इसके पीछे बहुत सारी वजह होती है। क्या क्या? Small size, high electronegativity, high ionization energy और एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल। तो ऑक्सीजन एग्जिबिट एनोमलस बिहेवियर सही स्टेटमेंट है, एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल ये भी सही स्टेटमेंट है। तो भैया both assertion and reason are true, दोनों सही है और रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका? असर्शन का। तो आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका? असर्शन का। तो आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। बोलो क्लियर है? क्लियर है? चलो आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। दोनों सही हैं और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका? असर्शन का। Next, anomalous behaviour of oxygen, अभी मैंने बताया compare to other six A group element is due to. Anomalous behaviour oxygen का किस वजह से होता है? हाई इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की वजह से, बिल्कुल सही है। स्मॉल साइज की वजह से, बिल्कुल सही है। छोटा बच्चा होता है, छोटा बच्चा जान के मुझको ना समझाना रे वाला छोटा बच्चा है, ठीक है, बदमाश है। दूसरा, non availability of d orbital oxygen को जब आप देखोगे तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one s two, two s two, two p four और टू डी ऑर्बिटल बनता ही नहीं है, तो डी ऑर्बिटल होता नहीं, तो non availability of d orbital ये भी सही है। तो आंसर क्या होगा? ऑल। कि एनोमलस बिहेवियर किस वजह से होता है? इन सब की वजह से होता है। सारी कहानी बताता चल रहा हूं मैं, ना डरना है ना घबराना है। हंड्रेड MCQ में तहलका मचा के आना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, which of the following set of atomic number belongs to chalcogens. What is the meaning of chalcogen? जैसे कि आपको मैंने बताया ग्रुप 16 के जो एलिमेंट हैं, ग्रुप 16 के जो एलिमेंट हैं, ग्रुप 16 के जो एलिमेंट हैं उन्हें कैल्कोजन नाम दिया जाता है। कैल्कोजन नाम दिया जाता है, क्यों नाम दिया जाता है? जन मतलब होता है जनरेटिंग, जन मतलब होता है जनरेटिंग और कैल्को मतलब होता है अपना ore forming, ore forming, they are ore forming element, they are ore forming element, इसीलिए इन्हें कैल्कोजन नाम दिया जाता है। ग्रुप 16 के एलिमेंट का अब आपको बताना which of the following set of atomic number, बताइए। Oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium. Oxygen का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 8। फिर आपने जोड़ा सल्फर 8 तो ये हो गया 16, फिर आपने जोड़ा 18 तो ये आ गया 34, फिर आपने जोड़ा 18 तो ये आ गया 52, और पोलोनियम फिर आपने जोड़ा 32 तो ये आ गया कितना 84, कितना आ गया 84। तो अगर आप देख पा रहे होंगे 852 और 84, 852 and 84 they belongs to the chalcogen, they belongs to the chalcogen. इसीलिए कैल्कोजन का, इसका आंसर क्या होगा? Which of the following set of quantum number belongs to the chalcogen, answer should be A, 852 and 84। Clear है? क्लियर है?
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, oxygen can be prepared. Oxygen को हम प्रिपेयर कर सकते हैं बाय हीटिंग, बाय हीटिंग। मैंने आपको बताया था अगर आपके पास क्लोरेट है, क्लोरेट है, क्लोरेट है, नाइट्रेट है, नाइट्रेट है या परमैंगनेट है, नाइट्रेट है या परमैंगनेट है या परमैंगनेट है, इनको गर्म करने पे आपको क्या मिलेगी? परमैंगनेट, परमैंगनेट है। इनको गर्म करने पे आपको क्या मिलेगा? इनको गर्म करने पे आपको क्या मिलेगा? ऑक्सीजन गैस मिलेगी। चलिए, तो oxygen can be prepared by heating potassium permanganate, potassium permanganate. चलो चेक करते हैं ये आंसर है या नहीं। पोटेशियम परमैंगनेट होता है K M N O four, K M N O four. अगर हम इसे गर्म करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा सबसे पहले K two M N O four, K two M N O four plus क्या मिलेगा? एम एन ओ टू, और क्या मिलेगा? ऑक्सीजन मिलेगा, और क्या मिलेगा? ऑक्सीजन मिलेगा। तो क्या हम पोटेशियम परमैंगनेट को गर्म करें तो अपने को मिल जाएगा ऑक्सीजन? यस सर, हमें पोटेशियम परमैंगनेट को गर्म करने पे ऑक्सीजन मिल जाएगा। तो oxygen can be prepared by heating K M N O four, potassium permanganate. आप मेरा वन शॉट वीडियो देखिए, एकदम तहलके के साथ सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे। बढ़ू आगे, बढ़ू आगे, बढ़ जाऊं आगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, the product which is not formed on heating of potassium permanganate. मैंने पहले ही कहा कि आप एनसीईआरटी के उन पॉइंट को पकड़ लीजिए जो क्वेश्चन बनते हैं। अब पूछ रहा है द प्रोडक्ट, सब एनसीईआरटी का है लेकिन उसके क्वेश्चन के फॉर्म में मैं आपके सामने डिलीवर कर रहा हूं। ये क्वेश्चन नीट और जेई के हिसाब से भी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनऑर्गेनिक टोटली एनसीईआरटी बेस्ड रहती है। स्कूल में कहां से पूछेगा? टोटली एनसीईआरटी बेस्ड पूछेगा। मैंने उन्हीं को फ्रेम करा है क्वेश्चन। अब देखिए उसी क्वेश्चन को मैंने मोल्ड करा, the product which is not formed on heating of potassium permanganate. Potassium permanganate क्या होता है? K M N O four, K M N O four. अगर इसे हम हीट करेंगे तो अपने को क्या मिलेगा? K two M N O four, K two M N O four. इसके अलावा क्या मिलेगा हमें? एम एन ओ टू मिलेगा, और इसके अलावा हमें क्या मिलेगा? ओ टू मिलेगा। क्या मिलेगा? ओ टू मिलेगा। तो आप क्या नहीं बना सकते, क्या नहीं बना सकते? The product which is not form, K two M N O four बना सकते हैं सर, एम एन ओ टू बना सकते हैं सर, ऑक्सीजन बना सकते हैं, लेकिन एम एन ओ फोर इस रिएक्शन से नहीं बनता। This is very important reaction, this is very important reaction, please note down करो, प्लीज नोट डाउन करो। This is very important reaction, please note down करिए, प्लीज नोट डाउन करिए। बढ़ाता हूं कहानी को आगे, बढ़ाता हूं कहानी को आगे, देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, O two minus two is the symbol of. मैंने आपको बताया था कि जैसे अपने पास पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है, मैंने आपको कहा था पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है, डाइसल्फ्यूरिक एसिड, एक एग्जांपल ले रहा हूं, पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है। पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड क्या होता है? क्या होता है? H two S two O eight. क्या होता है? H two S two O eight. अगर ये होता है तो आप देखिए इसका मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूं, O O O H O O S double bond O S double bond O O H.
This is peroxodisulphuric acid, this is peroxodisulphuric acid. अगर ये परऑक्सोडाइसल्फ्यूरिक एसिड है तो मैंने ये कहा था this is peroxide linkage, this is peroxide linkage O two minus two. तो O two minus two किसको रिप्रेजेंट करता है? परऑक्साइड को रिप्रेजेंट करता है। किसको रिप्रेजेंट करता है? परऑक्साइड को। और सुपर ऑक्साइड को कौन रिप्रेजेंट करता है? O two minus one. तो O two minus two is the symbol of peroxide. Question पूछे जाएंगे क्योंकि एनसीईआरटी में दिया हुआ है अपने को परऑक्साइड के बारे में। किसके बारे में दिया हुआ है? परऑक्साइड के बारे में दिया है। तो O two minus two is the symbol of peroxide, is the symbol of peroxide. बढ़े आगे, बढ़े आगे। चलो जी, चलो जी, अगले क्वेश्चन की बात करें, अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन है हमारा, in crystalline form of sulphur exist in acid molecule has. इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है एसिड मॉलिक्यूल का? Crown shape structure. चलो मैं स्ट्रक्चर बनाता हूं एसिड का। हाँ जी हाँ, हाँ जी हाँ, ये मेरा सल्फर है, कैसा है? क्राउन जैसा। कैसा है? क्राउन जैसा। जब आप अच्छी जगह अपने क्लास ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स ले आएंगे, नीट में सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, या जेई में सेलेक्ट हो जाएंगे, आप मेरे पास आइएगा, मैं आपको सल्फर का क्राउन पहनाऊंगा, सल्फर का क्राउन पहनाऊंगा। आओगे ना? जरूर आना, ठीक है। तो this is crown shape structure या पुकर्ड रिंग स्ट्रक्चर। तो आपसे बोला जाए एसिड मॉलिक्यूल किस फॉर्म में पाया जाता है? क्राउन शेप में पाया जाता है। टेट्राहेड्रल नहीं हो सकता, पिरामिडल नहीं हो सकता, एंगुलर नहीं हो सकता। क्वेश्चन की लैंग्वेज पकड़ लो, बस अपने आप समझ जाओगे। इजी है, इजी पीजी क्वेश्चन है ये, कुछ भी नहीं है इसमें। चलो आगे बढ़ाते हैं कहानी को। अगला है sulphuric acid is formed. Sulphuric acid बनता है when dash react with water. कौन रिएक्ट करेगा पानी के साथ? चलो देखते हैं। अगर मैंने SO3 की पानी के साथ रिएक्शन करी तो मुझे क्या मिलेगा? H2SO4 मिलेगा। मतलब आंसर क्या होना चाहिए? आंसर क्या होना चाहिए? SO2 नहीं, सल्फर नहीं, SO3। SO3 जब पानी के साथ रिएक्शन करेगा तो हमें क्या मिलेगा? H2SO4 मिलेगा। तो sulphuric acid is formed when dash react with water. Answer क्या होना चाहिए? SO3 होना चाहिए। इनऑर्गेनिक Chemistry के क्वेश्चन सिर्फ अगर बनते हैं, अगर आपको पता है तो बनेंगे, सिर्फ पता है तो बनेंगे, कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता इनके पीछे। अगर आपको पता है तो बनेंगे, रटना पड़ता है इन्हें, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे सामने। In the preparation of sulphuric acid, आप किसका प्रिपरेशन कर रहे हैं? सल्फ्यूरिक एसिड का प्रिपरेशन कर रहे हैं। V2O5 is used in the reaction, V2O5 is used in the reaction. अगर आपको पता होगा, चलो ध्यान देना, ये थोड़ा यहाँ पे इनने गलत लिखा हुआ है। S plus O two किस में कन्वर्ट होता है? SO2 में, SO2 plus O2 SO3 में, ये H2SO4 में, और ये, ठीक है। अब मेरी बात सुनना, in the preparation of sulphuric acid, आपको सल्फ्यूरिक एसिड को बनाने के लिए हमारी कौन सी प्रोसेस थी? कॉन्टैक्ट प्रोसेस थी। कौन सी प्रोसेस थी? कॉन्टैक्ट प्रोसेस थी। कॉन्टैक्ट प्रोसेस कहती है भैया कि हमारी तीन स्टेप होती हैं, burning of sulphur, से आपको मिलेगी SO2। दूसरा SO2 पे आपने जब ऑक्सीजन गैस पास करे तो आपको मिलेगा SO3, SO3, और इसमें जो कैटलिस्ट यूज होता है वो वेनेडियम पेंटाऑक्साइड होता है। और आप जब SO3 पे H2SO4 डालेंगे तो आपको मिलेगा H2S2O7, H2S2O7, जो कि आपका ओलियम है, जिससे आप डिजायर्ड कंसंट्रेशन का, जिससे आप डिजायर्ड कंसंट्रेशन का आप, अ, सल्फ्यूरिक एसिड प्राप्त कर सकते हैं। तो कौन सी रिएक्शन है? V2O5 is used in the reaction which is, V2O5 किस रिएक्शन में यूज किया जाएगा, किस रिएक्शन में यूज किया जाएगा? S plus O two, S O two में नहीं sir, two S O two plus O two किस में यूज किया जाएगा? जब SO3 मिलेगा। This should be the answer. 26 का आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। 26 का आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। क्लियर है? क्लियर है? 26 का आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलो जी, चलो चलो चलो। 26 का आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। बढ़े आगे, चलो next, select the incorrect statement. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है among the following, among the following. Select the incorrect statement among the following. Ozone is used as a germicide for, आपको इनकरेक्ट चूज करना है, ये चीज याद रखना। Ozone is used as a germicide for purification of air, बिल्कुल सही बात है। ओजोन का यूज आप किसके तौर पे करते हैं? जर्मिसाइड के रूप में करते हैं, ठीक है। इन ओजोन, ओजोन की अगर हम बात करें, ओ ओ बॉन्ड लेंथ, चलो ओजोन ये है हमारी, ओजोन ये है हमारी, O O bond length, ozone में O O bond length is identical with, is identical with that of the molecular oxygen. Molecular oxygen की बॉन्ड लेंथ के बराबर होती है नहीं। ओजोन में कभी सिंगल बॉन्ड बनता है, कभी डबल बॉन्ड बनता है। इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है ओजोन में? कभी सिंगल बॉन्ड, कभी डबल बॉन्ड, कभी सिंगल बॉन्ड, कभी double bond, one plus two by two, ठीक है। बॉन्ड ऑर्डर आता है 1.5 और इसमें आता है 2। क्या दोनों की बॉन्ड लेंथ बराबर है? नहीं, ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। फिर ozone is angular in shape, ozone angular shape की होती है, बिल्कुल सही है। It is angular in shape, ये एंगुलर शेप की होती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। और ozone is an oxidising agent, मैंने आपको बताया था ओजोन एक टिपिकल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, क्योंकि ओजोन डिसोसिएट होके आपको देता है नेसेंट ऑक्सीजन। क्या देता है आपको? नेसेंट ऑक्सीजन देता है। क्या देता है आपको? नेसेंट ऑक्सीजन देता है। क्लियर है? ओजोन क्या देता है आपको? नेसेंट ऑक्सीजन देता है। बढ़े आगे, ozone is an oxidising agent, क्योंकि ओजोन क्या देता है? नेसेंट ऑक्सीजन देता है, ठीक है। सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा। बढ़ाता हूं कहानी को आगे, नोट डाउन करो जल्दी से, नोट डाउन करो जल्दी से। In the, in which part of atmosphere, atmosphere के किस, किस पार्ट में ओजोन लेयर पाई जाती है? तो ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको बताया था ये आ, आपका अर्थ है, अर्थ की सरफेस है, इससे 20 किलोमीटर ऊपर जाते जाओ, 20 किलोमीटर ऊपर जाते जाओ तो आपको एक पेल ब्लू कलर की गैस मिलेगी। 20 किलोमीटर ऊपर जाते जाओ आपको एक पेल ब्लू कलर की गैस मिलेगी। आप 20 किलोमीटर ऊपर गए आपको एक पेल ब्लू कलर की गैस मिलेगी, इसे आप कहते हैं ओजोन। क्या कहते हैं? ओजोन। और ये कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है आपके स्ट्रेटोस्फीयर में। कहाँ पाई जाती है? स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? ये आपके स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। तो आंसर क्या होना चाहिए? 28 का ए आंसर होना चाहिए। 28 का क्या होना चाहिए आंसर? ए आंसर होना चाहिए। क्लियर है? तो किस पार्ट में एटमॉस्फेयर के ओजोन गैस पाई जाती है? ये पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर में। कहां पाई जाती है? ये पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर में। बढ़ाते हैं कहानी को, बढ़ाते हैं कहानी को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, अमंग द फॉलोइंग कंपाउंड, किस among the following compound which one is not responsible for, which one is not responsible for depletion of ozone layer? कौन ओजोन लेयर के डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है? चलो देखते हैं। मीथेन, चलो आंसर तो वैसे मीथेन ही है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो ओजोन लेयर का डिप्लीशन करते हैं, ये करते हैं। एनओ, मैंने आपको बताया था जो सुपरसोनिक जेट प्लेन्स होते हैं, जो सुपरसोनिक जेट प्लेन्स होते हैं वो हायर एटमॉस्फेयर में जाते हैं। अब मेरा जेट प्लेन बनाते आता नहीं है मुझे। सुपरसोनिक जेट प्लेन जो होते हैं जो हाई एटमॉस्फेयर में जाते हैं उनसे निकलती है ऑक्सीजन, उनसे निकलती है क्या? एनओ। एनओ क्या करती है? ओजोन लेयर का डिप्लीशन करती है। एनओ क्या करती है? ओजोन लेयर का डिप्लीशन करती है। क्या करती है? ओजोन लेयर का डिप्लीशन करती है। तो भैया एनओ ओजोन लेयर का डिप्लीशन करता है। क्लोरीन, क्लोरीन जो होता है ओजोन लेयर का डिप्लीशन करता है, लेकिन methane does not deplete the ozone layer, लेकिन मीथेन ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं करेगी, मीथेन ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं करेगी। क्लियर है? क्लियर है? मीथेन कभी भी ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं करेगी। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका which of the following is paramagnetic, which of the following is paramagnetic। मैंने आपको बताया था जैसे आपकी मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन होती है वैसे ही सल्फर S2 जो कि अपने एलिवेटेड टेम्परेचर पे पाया जाता है, एनसीईआरटी कहती है जो कि अपने एलिवेटेड टेम्परेचर पे पाया जाता है करीब 1000 केल्विन पे, करीब 1000 केल्विन के, मेरे मुंह से सिर्फ एनसीईआरटी के शब्द निकलेंगे, टिपिकली आपको याद करना, एनसीईआरटी आपका ब्रह्म बुक है जिसे आपने सब कुछ दिया है इनऑर्गेनिक का। तो जो S2 होता है जो कि हाईली एलिवेटेड टेम्परेचर पे पाया जाता है, अगर ऑक्सीजन पैरामैग्नेटिक है क्योंकि पाई स्टार में जो आपके pi star two P X anti bonding और pi star two P Y anti bonding electron जो हैं उनमें एक एक इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, तो ये पैरामैग्नेटिज्म शो करती है। वैसे ही S2 भी कैसा होता है? पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है। तो आंसर क्या होना चाहिए? Vapour S2 is also paramagnetic in nature. Vapour S2 जो कि हाईली एलिवेटेड टेम्परेचर करीब थाउजेंड केल्विन पे पाया जाता है। ये कैसा होता है? पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है। कैसा होता है? पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है। क्लियर शॉट है? क्लियर शॉट है? Is there any doubt? Is there any doubt? No sir. बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट है अपना which one of the following is incorrect option. आपका कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है? कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है? ठीक है, regarding H two S O four, regarding H two S O four, चलो जी regarding H two S O four, ठीक है, लो वॉलेटाइल बिल्कुल सही है, ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, लो वॉलेटाइल होता है, ठीक है, हाईली विस्कस होता है, चलो इसलिए लो वॉलेटाइल शो करता है। स्ट्रॉन्ग एसिडिक नेचर का, यस स्ट्रांगली एसिडिक नेचर का होता है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बिल्कुल सही है, ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। लो एफिनिटी टुवर्ड्स वाटर, नहीं, इसकी एफिनिटी हाई होती है टुवर्ड्स वाटर, इसकी एफिनिटी कैसी होती है? हाई होती है टुवर्ड्स वाटर। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया कि इसकी एफिनिटी लो होती है। Answer should be high affinity towards water. Clear है? क्लियर है? इसकी एफिनिटी कैसी होगी? हाई होगी टुवर्ड्स वाटर। बढ़े आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following acid of sulphur contain peroxide bond? ये अपन देख चुके हैं बार बार, ठीक है। H two S two O eight में आपको परऑक्साइड बॉन्डिंग देखने मिलती है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, जल्दी से उसे उतार लो। ये दूसरी बार क्वेश्चन आ चुका है। Which one of the following acid of sulphur contain peroxide bond, ये अपना परऑक्साइड डाइसल्फ्यूरिक एसिड, चलिए ठीक है, जल्दी से उतारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, which one of the following, which one of the following oxo acid of sulphur contain one lone pair on sulphur, ये भी अपन क्वेश्चन देख चुके हैं, किसमें वन लोन पेयर पाया जाता है सल्फर पे, अपना होता है ये सल्फ्यूरस एसिड। सल्फ्यूरस एसिड का स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, ये होता है, ये O, ये OH, यहाँ पे OH, this is H two S O three sulphurous acid, इसमें एक लोन पेयर पाया जाता है, इसे भी जल्दी से नोट डाउन करो, देख चुके हैं। ये बोल सकते हो करत करत अभ्यास की जड़मत होत सुजान, भैया जितना प्रैक्टिस करोगे उतनी ही कहानी परफेक्ट होती जाएगी। इसे सल्फ्यूरस एसिड नाम दिया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। अब है which one of the following decolourise potassium permanganate. Potassium permanganate को डीकलराइज कौन करता है? सुनना, SO2 गैस जो होती है वो पोटेशियम परमैंगनेट को डीकलराइज कर देती है, और ये टेस्ट होता है किसका? SO2 गैस का। This is also test of SO2, this is also test of SO2। SO2 gas का एक काम है कि वो अगर उस पर पोटेशियम परमैंगनेट को डालेंगे जो कि पर्पल या वॉयलेट कलर का होता है, जो कि कैसा होता है? पर्पल या वॉयलेट कलर का, पर्पल या वॉयलेट कलर का होता है, उसको ये डीकलराइज कर देती है। उसको ये क्या कर देती है? SO2 गैस उसको डीकलराइज कर देती है। और ये टेस्ट अपन यूज करते हैं as a test for SO2। तो answer should be SO2। Answer क्या होना चाहिए? SO2 होना चाहिए। प्लीज नोट डाउन करें इसे।
प्लीज नोट डाउन करें इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, ध्यान दीजिएगा, मेरे पास है फाइंड एक्स एंड वाई। अच्छा क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, अच्छा पूछा जाता है, आपको एक्स और वाई पता करना है। जब आप NaOH और SO2 की रिएक्शन करते हैं तो H2O मिलता है और साथ में आपको मिलता है Na2SO3। क्या मिलता है? Sodium sulphite, Na2SO3। अब Na2SO3 पे जब आप Na2SO3 पे जब आप वापस वाटर और SO2 डालेंगे, ठीक है, तो आपको सोडियम बाइसल्फाइट मिलता है, सोडियम बाइसल्फाइट मिलता है, सोडियम बाइसल्फाइट मिलता है। तो X क्या हो गया? सोडियम सल्फाइट, और Y क्या हो गया? सोडियम बाइसल्फाइट। तो Na2C, अ, Na2SO3, लेकिन ये SO3 गलत, Na2, NaHSO2 ये गलत, Na2SO3 and NaHSO3, answer क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए C, कि भैया अगर हमने NaOH पे SO2 पास करी तो सबसे पहले हमें Na2SO3 मिलेगा और Na2SO3 पे वापस हमने, ओ, और Na2SO3 पे वापस हमने H2 और SO2 पास कर दी तो हमें NaHSO3 मिलेगा। सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी आइए। पता होगा तो हर चीज सिंपल है, नहीं पता होगा तो हर चीज टफ है। आपने एनसी, आपने अपने टर्म वन का पेपर देख चुका होगा, सैंपल पेपर, बहुत इजी पेपर है, बहुत आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, उसमें कोई भी टफ क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। चलो यहां से सब कुछ क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट है conversion of oxygen into ozone. अगर आप 3O2 की रिएक्शन किसमें करते हैं, 2O3 में करते हैं, जो कि हमें 10% मिलती है। इस रिएक्शन के दौरान हम किसका यूज करते हैं, ओजोनाइजर का यूज करते हैं, ओजोनाइजर का यूज करते हैं, और हम, और हम साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देते हैं। क्या देते हैं? साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देते हैं, साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देते हैं। साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज क्यों दिया जाता है ओजोन के फॉर्मेशन के दौरान? क्योंकि ओजोन का बनना जो होता है, ओजोन का बनना जो होता है वो एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है। कैसा रिएक्शन होता है? एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है, इसीलिए हमें बाहर से एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है। तो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन नहीं है, कैसी रिएक्शन है? एंडोथर्मिक रिएक्शन है, बिल्कुल सही। डन इन ओजोनाइजर, इसे ओजोनाइजर में किया जाता है, तो बी और सी दोनों सही है, याद रखना। इसे देख के आपने टिक कर दिया और ये नहीं देखा तो आंसर गलत हो जाएगा। बोथ बी एंड सी भी आंसर दिया हुआ है, तो आंसर क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए। क्लियर है? क्लियर हो गया यहां तक? क्वेश्चन नंबर 36, बढ़े आगे, बढ़े आगे, हर कहानी बताते चल रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना Al2O3 जब रिएक्ट करेगा किसके साथ, अपने बेस एसिड और बेस के साथ, तो क्या बनाएगा? ये हमारे एनसीईआरटी में जब क्वेश्चन दिया हुआ है तो जब हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑक्साइड दिए हुए हैं, वहां ये क्वेश्चन दिया हुआ है। एज आपको पता होना चाहिए Al2O3 कैसा ऑक्साइड है, Al2O3 is amphoteric oxide. कैसा ऑक्साइड है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, मतलब ये एसिड और बेस दोनों से रिएक्शन करता है। किससे रिएक्शन करता है? एसिड और बेस दोनों से रिएक्शन करता है। चलिए एसिड की रिएक्शन देखते हैं कैसे करेगा। ध्यान दीजिएगा, बैलेंसिंग इक्वेशन मैं लिख रहा हूं। Al2O3 की मैंने मान लीजिए सिक्स एच सी एल के साथ रिएक्शन करी और नाइन वाटर के साथ रिएक्शन करी, तो जो मुझे मिलेगा प्रोडक्ट वो क्या मिलेगा? A L H two O whole six. क्या मिलेगा? A L H two O whole six, और इधर आ गया प्लस थ्री। ये मेरा प्रोडक्ट होता है एसिड के साथ रिएक्शन करने पे। तो आंसर क्या हो गया? A L H two O whole six, पहले वाले में ही आ रहा है। चलिए अगर मैं बेस के साथ रिएक्शन करूं, मैं बेस के साथ रिएक्शन करूं A L two O three की मैं बेस के साथ रिएक्शन करूं सिक्स एन ए ओ एच और थ्री एच टू ओ के साथ, ये मेरी बेस के साथ रिएक्शन है, तो मुझे क्या मिलता है? मुझे मिलता है N A three A L, N A three A L O H whole six. ये मेरा प्रोडक्ट होता है बेस के साथ, ये मेरा प्रोडक्ट होता है बेस के साथ। तो आंसर क्या होना चाहिए? आंसर क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए ए। आंसर क्या होना चाहिए? ए, कि जब A L two O three acid और बेस के साथ रिएक्शन करेगा तो आपको मेजर प्रोडक्ट क्या मिलेंगे? ये आपके मेजर प्रोडक्ट होंगे। ये क्वेश्चन जेई में भी आ चुका है, ये क्वेश्चन जेई में भी पूछा जा चुका है, as it is from NCERT. ये क्वेश्चन जेई में ही पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज नोट डाउन करो, प्लीज नोट डाउन करो। ना डरना है ना घबराना है, बस चलते चले जाना है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, how many oxides are acidic. आपको बताना है इसमें से कितने ऑक्साइड्स एसिडिक होते हैं। पहले थंब रूल, मेरा थंब रूल सुनना। नॉन मेटल के ऑक्साइड, नॉन मेटल के ऑक्साइड, नॉन मेटालिक ऑक्साइड कैसे होता है? एसिडिक। कुछ ना कुछ एक्सेप्शन तो देखने ही मिलता है। नॉन मेटालिक ऑक्साइड कैसे होता है? एसिडिक। जैसे ठीक है, दूसरी चीज, नॉन मेटालिक ऑक्साइड कैसे होता है? एसिडिक। दूसरी चीज, metal in higher oxidation state, metal in higher oxidation state, higher oxidation state, ये भी कैसे होता है? एसिडिक। ये चीज थंब रूल है, ये याद रखना, ये थंब रूल है, ये याद रखना, ये थंब रूल है अपना, याद रखना। चलो बीईओ, बीईओ बेरिलियम ऑक्साइड, अरे बेरिलियम ऑक्साइड ग्रुप टू का ऑक्साइड, और ये तो एम्फोटेरिक होता है, एम्फोटेरिक होता है, this is amphoteric. A L two O three अभी अपन ने देखा, this is also amphoteric, this is also amphoteric. Calcium oxide, ध्यान दीजिएगा, कैल्शियम ऑक्साइड ग्रुप टू का ऑक्साइड है, लेकिन ये कैसे होते हैं? बेसिक होते हैं। ग्रुप वन और ग्रुप टू के ऑक्साइड बेसिक होते हैं एक्सेप्ट बीईओ, ये एक्सेप्शन था। एमजीओ, एमजीओ ये भी बेसिक ऑक्साइड है, ग्रुप वन और ग्रुप टू के ऑक्साइड कैसे होते हैं? बेसिक होते हैं। एम एन टू ओ सेवन, यहाँ पे ये मैग्नीज थ्री डी सीरीज का मेंबर है जिसमें मैग्नीज पाया जा रहा है प्लस सेवन पे, मैग्नीज पाया जा रहा है प्लस सेवन पे, और अगर ये प्लस सेवन पे पाया जा रहा है मतलब मेटल हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में पाई जा रही है। एस ब्लॉक के एलिमेंट, डी ब्लॉक के एलिमेंट, एफ ब्लॉक के एलिमेंट जनरली मेटल होते हैं, और मेटल अगर हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में पाई जाती है तो ये एसिडिक होता है।
एसिडिक होता है। क्रोमियम थ्री डी सीरीज का मेंबर है जिसमें क्रोमियम प्लस सिक्स में पाया जा रहा है, मतलब ये भी एसिडिक होगा, ये भी एसिडिक होगा। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन होती है non metal, non metallic oxide कैसे होते हैं अपने, एसिडिक होते हैं, मतलब ये भी कैसा होगा, एसिडिक होगा, ये भी कैसा होगा, एसिडिक होगा। N two O five nitrogen non metal होती है, इसके ऑक्साइड ये भी एसिडिक होगा। S O two, S O two, S O two जो होती है, एस ओ टू भी नॉन मेटल है, ये भी कैसा होगा, एसिडिक होगा, ठीक है। C L two O seven ये भी कैसा होगा, एसिडिक होगा। तो how many oxides are acidic, एक दो तीन चार पांच छह, answer should be six. Answer क्या होना चाहिए, सिक्स होना चाहिए। जल्दी आइए, how many oxides are acidic, answer होना चाहिए सिक्स। आंसर कितना होना चाहिए, सिक्स। हर वैरायटी का क्वेश्चन आपके सामने लाके रखा हूं, है ना। चलो बढ़े आगे, अगले क्वेश्चन की बुनियाद रखते हैं आपके सामने। अगला क्वेश्चन है which oxide is mixed oxide. सबसे पहले मिक्स्ड ऑक्साइड क्या होता है समझना। अगर कोई मेटल किसी ऑक्साइड में दो डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट में पाई जाए, जैसे मैं बोल दूं F E three O four, जैसे मैं बात करूं F E three O four, ठीक है, ये F E O iron plus two पाया जा रहा है और F E two O three जिसमें आयरन प्लस थ्री में पाया जा रहा है, मतलब इससे मिलकर बना है F E three O four. मतलब F E three O four में ये एफ ई ओ और F E two O three का मिक्सचर है जिसमें मेटल दो अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट में पाई जा रही है, मतलब ये कैसा होगा, मिक्स्ड ऑक्साइड होगा। तो answer should be B. M N two O seven कैसा ऑक्साइड था, अभी मैंने बताया, दिस इज एसिडिक ऑक्साइड या सिंपल ऑक्साइड, सिंपल ऑक्साइड है, ये सिंपल ऑक्साइड है क्योंकि यहाँ मैग्नीज सिर्फ प्लस सेवन पे पाई जाती है, यहाँ क्लोरीन सिर्फ प्लस सेवन पे पाया जा रहा है, तो ये भी एसिडिक ऑक्साइड है, सिंपल ऑक्साइड का एग्जांपल है। लेकिन F E two O three should be the mixed oxide. NCERT में दो एग्जांपल दिए हुए हैं आपके, F E three O four और, अ, P B three O four, F E three O four और P B three O four, they are mixed oxide. याद करते चलो, मैंने आपको वन शॉट रिवीजन पहले ही करा दिया है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अपना which hexahalide is most stable. मैंने आपसे कहा था जो एस एफ सिक्स होता है, among halides S F six is exceptionally stable. S F six कैसा होता है, एक्सेप्शनली स्टेबल होता है, एक्सेप्शनली स्टेबल होता है। वजह मैंने बताई थी कि एनसीईआरटी कहती है, एनसीईआरटी कहती है कि S F six exceptionally stable होने की वजह क्या है, स्टीयरिक रीजन। क्या वजह है, स्टीयरिक रीजन। मतलब क्या है सर, मतलब क्या है सर कि इसको छह फ्लोरीन आयन घेरे हुए हैं, छह फ्लोरीन आयन घेरे हुए हैं और थर्मोडायनामिकली मोस्ट फीजिबल रिएक्शन जैसे हाइड्रोलिसिस भी, हाइड्रोलिसिस भी नहीं हो पाती है। क्यों? क्योंकि, अ, सल्फर का साइज कैसा है, छोटा है, फ्लोरीन का साइज कैसा है, छोटा है। लेकिन जैसे जैसे साइज बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे साइज बढ़ता जाएगा हाइड्रोलिसिस पॉसिबल हो जाता है। तो ये एक्सेप्शनली स्टेबल होता है। वजह क्या है, स्टीयरिक रीजन। इसका साइज वजह है, इसका स्टीयरिक थ्री डायमेंशनल, अ, जो स्ट्रक्चर है वो इसकी वजह है। तो आंसर क्या है, which hexahalide is most stable. Sulphur का हेक्साहेलाइड कैसा होता है, एक्सेप्शनली स्टेबल पाया जाता है। कोई डाउट?
नो सर। कोई डाउट? नो सर। चलो बढ़े आगे, चलिए जी। नेक्स्ट है एस एफ फोर इज, आपको हाइब्रिडाइजेशन पता करना है, हाइब्रिडाइजेशन पता करना है तो ध्यान दीजिएगा हाइब्रिडाइजेशन कैसे पता करते हैं। हाफ कितने मोनोवैलेंट एटम जुड़े हैं, चार मोनोवैलेंट एटम जुड़े हैं। कौन से ग्रुप का मेंबर है सल्फर? सल्फर ग्रुप 16 का मेंबर है, ग्रुप 16 का मेंबर है, मतलब वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, 6 इलेक्ट्रॉन। कोई चार्ज है क्या? कोई चार्ज नहीं है, तो ब्रैकेट बंद। Ten by two, ten by two मतलब फाइव, फाइव मतलब कौन सा hybridisation, S P three D hybridisation. तो answer should be S P three नहीं हो सकता, S P three D hybridisation. Answer क्या होना चाहिए, S P three D hybridisation. Clear है? क्लियर है। चलिए सर बढ़े आगे, बढ़े आगे, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला कहानी क्या कह रहा है, which of the following pair, कौन सा पेयर है which is not correctly match, जो करेक्टली मैच नहीं है। समझिएगा, allotropic form of sulphur which is more stable at room temperature is rhombic. अब एक बात याद रखना, सल्फर के बहुत सारे एलोट्रोपिक फॉर्म है, जो मेन एलोट्रोपिक फॉर्म अपने को पढ़ना है दो, उनमें एक है येलो कलर का रोम्बिक सल्फर देखने मिलता है, येलो कलर का रोम्बिक सल्फर देखने मिलता है जिसे अपन अल्फा सल्फर भी नाम देते हैं, और दूसरा होता है monoclinic sulphur, monoclinic sulphur, monoclinic sulphur जिसे अपन बीटा सल्फर भी नाम देते हैं, बीटा सल्फर भी नाम देते हैं। ठीक है, अब अगर आपके पास allotropic form of sulphur which is more stable at room temperature, मैंने याद करने का तरीका बताया था, R for rhombic, R for room temperature, R for rhombic, R for room temperature, rhombic sulphur room temperature पे स्टेबल होता है। ये कहानी सही है। पूछ क्या रहा है, नॉट करेक्टली मैच, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। The hydride of group 16 which is liquid at room temperature is water. Yes, बिल्कुल सही है। हाइड्राइड ग्रुप 16 के H2O, H2S, H2SE, H2TE और H2PO होते हैं, H2PO होते हैं। तो कौन सा ऑक्साइड रूम टेम्परेचर पे स्टेबल होगा? मैंने आपको बताया था H2O room temperature पे, ओ, स्टेबल नहीं, रूम टेम्परेचर पे लिक्विड पाया जाता है because of the, because of the hydrogen bonding, because of the hydrogen bonding, जिसमें एक वाटर का मॉलिक्यूल चार वाटर मॉलिक्यूल से घिरा रहता है। और हमेशा एक बात याद रखना, हाइड्रोजन के सामने मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट फोन आ जाए, कभी कभार क्लोरीन आता है, फोन कॉल कभी कभार कॉल आता है, मम्मी का कॉल आया, पापा का कॉल आया, कभी कभार कॉल आता है, कॉल कभी कभार आता है, लेकिन फोन हमेशा आता है, फोन हमेशा होता है हमारे पास, समझ रहे हो, फोन हमेशा होता है। तो फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन हमेशा हाइड्रोजन के साथ क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हैं। इस वजह से H2O किस फॉर्म में पाया जा रहा है, लिक्विड फॉर्म में पाया जा रहा है। ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है। The gas formed in the upper layer of atmosphere The gas formed in the upper layer of atmosphere by action of UV radiation is nitrogen. No no no, upper atmosphere जिसे अपन स्ट्रेटोस्फीयर नाम देते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर नाम देते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन गैस, ओजोन गैस का फॉर्मेशन होता है, ओजोन गैस का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो आंसर ये नहीं, यही आंसर होगा, ये स्टेटमेंट गलत है, पूछा है ना नॉट करेक्ट, तो this is not correct. Option D क्या है, the catalyst used in the manufacturing of H two S O four. H two S O four को जब हम बनाते हैं कॉन्टैक्ट प्रोसेस से तो हमारा कैटलिस्ट होता है वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, वेनेडियम पेंटाऑक्साइड। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो भैया ये भी स्टेटमेंट सही है, तो गलत कौन सी स्टेटमेंट हुई, सिर्फ तीसरी या सी स्टेटमेंट गलत है। प्लीज इसे नोट डाउन करें। क्वेश्चन पढ़ें बस, इनऑर्गेनिक में क्वेश्चन पढ़ें, बस पढ़ें। मैं आपको हमेशा तरीके बताता हूं, बस पढ़ते चलो। चलो अगले क्वेश्चन की बात करूं, अगले क्वेश्चन की बात करूं मैं, तो अगला क्वेश्चन है मेरे सामने, fill in the blanks, fill in the blanks by choosing the appropriate option, by choosing the appropriate option. समझिएगा, कंसंट्रेटेड H2SO4 shares paper. अब आपको मैं बता रहा हूं कि जो कंसंट्रेटेड H2SO4 होता है चीयरिंग एक्शन शो करता है, मतलब पानी निकालने का काम शो करता है। जैसे आप इसको वुड पे डालोगे, शुगर पे डालोगे, जैसे आपने C six H twelve O six पे डाला, चेयरिंग एक्शन कैसे शो करेगा, तो भैया ये पूरा पानी निकाल देगा, सिक्स एच टू ओ निकल जाएंगे और आपका क्या बन जाएगा, छह कार्बन बन जाएगा, ठीक है। तो concentrated H two S O four chars wood, paper, wood and sugar by removing water, क्या निकाल देता है, वाटर निकाल देता है। चलो दो स्टेटमेंट मिल गए, ठीक है। Water from them, it is also known as, इसे और क्या कहा जाता है, इसे और क्या कहा जाता है भैया, ऑयल ऑफ ओले नहीं, ऑयल ऑफ विट्रियोल कहा जाता है। चलो इसे और क्या नाम दिया जाता है, दूसरा हो गया ऑयल ऑफ विट्रियोल नाम दिया जाता है। तीसरा इट इज मैन्युफैक्चर्ड बाय, इसे किससे बनाया जाता है, H2SO4 को मैंने अभी आपको बताया, H2SO4 को कॉन्टैक्ट प्रोसेस से बनाया जाता है, कॉन्टैक्ट प्रोसेस से बनाया जाता है जिसमें तीन स्टेप होती हैं, सल्फर की बर्निंग, SO2, SO2 का SO3 में conversion in presence of vanadium pentaoxide और SO3, अ, H2SO4 के साथ मिलके ओलियम बनाता है। ओलियम से आप डिजायर्ड कंसंट्रेशन का H2SO4 प्राप्त कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट प्रोसेस, ठीक है। इट इज स्ट्रॉन्ग, क्या होता है ये, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। और ये मोनोबेसिक है या डाइबेसिक है, अगर आप H2SO4 को देखेंगे, this is H2SO4, this is H2SO4। और याद रखना डाइबेसिक है, इसका मतलब क्या है, ऐसे ऑक्सीजन, ऐसा हाइड्रोजन जो ऑक्सीजन से डायरेक्टली अटैच हो, ऐसा हाइड्रोजन जो कि ऑक्सीजन से डायरेक्टली अटैच हो, उसे हम कहते हैं रिप्लेसेबल हाइड्रोजन आयन। उसे हम क्या कहते हैं, रिप्लेसेबल हाइड्रोजन आयन। उसे हम क्या कहते हैं, रिप्लेसेबल हाइड्रोजन आयन। और अगर हम इसे रिप्लेसेबल हाइड्रोजन आयन कह रहे हैं तो यही बेसिसिटी डिसाइड करता है, तो कैसा होगा ये, डाई बेसिक होगा, डाई बेसिक होगा। तो answer should be first, answer क्या होना चाहिए, फर्स्ट। इस तरीके के भी क्वेश्चन हमें पूछे जा सकते हैं। चलिए बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास एन एमॉर्फस सॉलिड। कोई एमॉर्फस सॉलिड है बर्न इनटू द एयर, जो एयर में हवा में जलने पे क्या बनाता है, कोई गैस बनाता है, which turns lime water milky, जो लाइम वाटर को क्या बना देती है, मिल्की बना देती है। ये गैस है डीकलराइज करती है aqueous solution of acidified KMnO4। कौन सी गैस है जो एसिडिफाइड करती है KMnO4 को? तो याद रखिएगा SO2 गैस अपनी आ, क्या करती है, KMnO4 को डीकलराइज करती है। अभी अपन देख चुके हैं। गैस वाई, गैस वाई रिएक्ट करेगी जब ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगी तो अनादर गैस देगी। जब गैस वाई SO2 ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगी तो एक अनादर गैस मिलेगी, वो होगी आपकी SO3 गैस, ठीक है, which is responsible for the acid rain. ये एसिड रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल। एसिड रेन क्या होती है? अगर आपको पता होगा कि जो अपना ताजमहल है, पहले की तुलना में अगर आपने सुना होगा ताजमहल का रंग बदल रहा है, ठीक है, क्यों? क्योंकि जो ताजमहल है, ठीक है, आ, अगर कोई आगरा गया होगा कभी, तो आगरा कभी गया होगा, मथुरा से आगरा होते हुए जाते हैं तो बगल में फैक्ट्री बनी हुई है, उस फैक्ट्री का मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, मैं गया था दो एक साल पहले, तो उस फैक्ट्री से बेटा बहुत सारे पॉल्यूटेंट निकलते हैं। पॉल्यूटेंट जो होते हैं उसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं, सल्फर के ऑक्साइड होते हैं, सल्फर के ऑक्साइड होते हैं, और ये पानी जब बारिश होती है तो ये ऑक्साइड हवा में घुले हुए हैं। ये ऑक्साइड जैसे सल्फर का ऑक्साइड, सल्फर ट्राइऑक्साइड ले लिया, पानी के साथ रिएक्शन करके एसिड बनाते हैं, एसिड बनाते हैं। इसीलिए कहते हैं ना मौसम की बारिश या बारिश का पानी। ओ भैया ये मौसम की बारिश और बारिश के पानी, जो पहला मौसम की बारिश होती है ना यार, मौसम की पहली बारिश है, इसमें भीगने में बहुत मजा आता है। एसिड रेन गिरेगी, सारे पॉल्यूटेंट पानी से मिक्स होके आएंगे, पॉल्यूशन इतना बढ़ रहा है, तहलका मच जाएगा स्किन का, समझ रहे हो? फिर घर में आ जाके खुजली मचाते रहोगे। आज के बाद नहाओगे तो नहीं पहली बारिश में, कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। चलो तो ये हो गया, this is responsible for the acid rain. क्यों? क्योंकि एसिड का फॉर्मेशन होगा, ये NO2 के ऑक्साइड पानी के साथ मिक्स होंगे तो भैया आपके एसिड बनाएंगे। तो आंसर क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए बी। आंसर क्या होना चाहिए? बी। जल्दी आइए। Chemistry बहुत मस्त चीज है, बहुत मस्त चीज। जो कहते हैं इनऑर्गेनिक Chemistry में रटना है, मैं उसमें मास्टरी कराऊंगा, मैं उसमें मास्टरी कराऊंगा आपको। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। आपको फॉलोइंग स्टेटमेंट कंसीडर करनी है। चलो अच्छा खासा लंबा चौड़ा क्वेश्चन दिख रहा है। The boiling point of sulphur and oxygen, ठीक है, there is large difference, there is large difference, ठीक है। नीचे जैसे जैसे जाते जाते हैं भैया, सीधी सी बात है बॉइलिंग पॉइंट बढ़ते जाते हैं, लेकिन ऑक्सीजन और सल्फर के बॉइलिंग पॉइंट में लार्ज डिफरेंस देखने मिलता है। ऐसा क्यों?
इसकी वजह है एटॉमिसिटी, इसकी वजह है एटॉमिसिटी, इसकी वजह क्या है? एटॉमिसिटी। अगर आप बोलेंगे ऑक्सीजन जो है वो है डाई एटॉमिक, ऑक्सीजन कैसा है? डाई एटॉमिक है। लेकिन सल्फर को आप बात करेंगे तो सल्फर होता है ऑक्टा एटॉमिक, सल्फर होता है ऑक्टा एटॉमिक। और मेरी बात सुनना, आप लोगों ने कभी सुना होगा ऑक्टा एटॉमिक, एकता में शक्ति होती है। अभी अपन ने देखा था आठ सल्फर मॉलिक्यूल एक दूसरे से जुड़ के क्राउन शेप स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। यही वजह होती है कि सल्फर का बॉइलिंग पॉइंट आपको एक्सेप्शनली हाई देखने मिलता है। तो ये स्टेटमेंट सही है। अब बोल रहा है stability of minus two oxidation state decrease down the group. आप ग्रुप 16 की बात कर रहे होंगे, हाँ ग्रुप 16 चल रहा है, तो stability of minus two oxidation state decrease down the group. अब अगर आपको पता हो ग्रुप 16 का general electronic configuration, general electronic configuration आपको क्या देखने मिलता है, क्या देखने मिलता है? ये देखने मिलता है आपको N S two N P four, N S two N P four. Outer most shell में छह इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेगा, मतलब माइनस टू शो करेगा, दो इलेक्ट्रॉन दिए तो प्लस टू शो करेगा, और पूरे चार के चार दे दिए प्लस फोर शो करेगा, और दे दिए तो प्लस सिक्स शो करेगा। अब क्या बोल रहा है, stability of minus two oxidation state decrease down the group. आप ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे, ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे माइनस टू की स्टेबिलिटी घटेगी, माइनस टू की स्टेबिलिटी घटेगी। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट सही है। चलो, stability of plus four oxidation state increase down the group. अब बात करेंगे प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट की, तो प्लस फोर की स्टेबिलिटी नीचे जाने पे बढ़ती जाती है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। लेकिन stability of plus six oxidation state increase down the group नहीं, आप ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे प्लस सिक्स की स्टेबिलिटी घटती जाएगी, प्लस सिक्स की स्टेबिलिटी घटती जाएगी। वजह क्या है, वजह क्या है, आप ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते जाते हैं ये जो एनएस इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे two S two two P four, इसका देखोगे three S two three P four sulphur का, सेलेनियम का देखोगे four S two four P four, tellurium का देखोगे five S two five P four, और पोलोनियम का देखोगे six S two six P four. जैसे जैसे नीचे जाते जाओगे ये जो एनएस इलेक्ट्रॉन पेयर है इसकी अवेलेबिलिटी घटती जाती है, नीचे जाने पे इसकी अवेलेबिलिटी घटती जाती है। और अगर ये कम अवेलेबल हो रहा है मतलब ये पेयर इनर्ट होता जा रहा है, ये पेयर इनर्ट होता जा रहा है, तो प्लस सिक्स की स्टेबिलिटी नीचे जाने पे घटती जाएगी क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन देगा ही नहीं नीचे जाने पे। इसे नाम दिया जाता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो the stability of plus six oxidation state increase down the group, ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ये होता है डिक्रीज। वजह क्या थी? इनर्ट पेयर इफेक्ट। और bonding in plus four and plus six oxidation states are covalent. अब मेरी बात सुनिएगा, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट, अरे भैया चार इलेक्ट्रॉन देना पॉसिबल है क्या? प्लस वन तब होगा जब आयोनाइजेशन एनर्जी 1 2 3 4। अब ये इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करके आयनिक बॉन्ड नहीं बना सकते, तो भैया हम क्या करते हैं, शेयर कर लेते हैं। प्लस सिक्स भी छह इलेक्ट्रॉन देना पॉसिबल है क्या? आयोनाइजेशन एनर्जी 1 2 3 4 5 6 और सक्सेसिव आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ती जाती है क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाता है। तो प्लस फोर और plus six oxidation state primarily कैसी होती है, कोवैलेंट होती है, ये भी सही है। तो गलत कौन सा निकला? गलत आपका सिर्फ निकला fourth, only five is correct, आओ ये तो गलत है। ऑल स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, ये भी नहीं, गलत है। All statements are correct except four, ठीक है। तो answer should be C. Answer क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। सभी स्टेटमेंट करेक्ट है एक्सेप्ट फोर। बढ़े आगे, लिख लिया, जल्दी से इसे उतार लो जो जो कहानी मैंने यहां समझाई है, जल्दी से इसे उतार लो जो जो मैंने कहानी यहां समझाई है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना। नेक्स्ट है Se2Cl2 कन्वर्ट हो रहा है SeCl4 और Se में, SeCl4 और Se में। चूज द इनकरेक्ट ऑप्शन, आपको बताना है incorrect option. This reaction is example of disproportionation. चलो चेक करते हैं। ऑक्सीडेशन स्टेट डिस्प्रपोर्शनेशन का मतलब क्या होता है? कोई एलिमेंट है किसी कंपाउंड में, अगर उसी एलिमेंट का ऑक्सीडेशन हो और उसी एलिमेंट का रिडक्शन हो, उसे कहते हैं डिस्प्रपोर्शनेशन, उसे कहते हैं डिस्प्रपोर्शनेशन। चलो यहाँ देखते हैं, सेलेनियम एक्स मान लिया हमने, क्लोरीन को minus one into two is equal to zero, तो two x is equal to two, तो एक्स कितना हो गया प्लस वन, एक्स कितना हो गया प्लस वन। यहाँ सेलेनियम है प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट पे, कितने पे है? प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट पे है, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट पे। अब हम कन्वर्ट करें सेलेनियम को SeCl4 में, तो यहाँ देखो ये आ गई प्लस फोर पे और फ्री स्टेट में जीरो पे। इसी का ही ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और इसी का ही रिडक्शन भी हो रहा है। सेम स्पीसीज का ऑक्सीडेशन सेम स्पीसीज का रिडक्शन हो रहा है, तो ये रिएक्शन कहलाएगी disproportionation. This statement is correct. Se2Cl2 is a dimeric monohalide. समझिएगा, आपके जो ग्रुप 16 के एलिमेंट होते हैं ये मोनोहेलाइड बनाते हैं, डाई हेलाइड बनाते हैं, टेट्रा हेलाइड बनाते हैं, हेक्सा हेलाइड बनाते हैं। लेकिन जो मोनोहेलाइड होते हैं, जैसे मान लीजिए सल्फर, क्लोरीन, ये कभी भी इस फॉर्म में नहीं पाए जाते, ये डाइमराइज हो जाते हैं। सेलेनियम, क्लोरीन, ये कभी भी इस फॉर्म में नहीं पाए जाते, ये डाइमराइज हो जाते हैं, ये डाइमराइज हो जाते हैं, ठीक है। तो Se2Cl2 is a dimeric monohalide. Se2Cl2 कैसी है? डाइमेरिक मोनोहेलाइड है। The above reaction is example of oxid, अरे यार ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा है, साथ में रिडक्शन भी हो रहा है, ये स्टेटमेंट गलत हो गई। और अदर एग्जांपल क्या है आपके? अदर एग्जांपल क्या है? Other example sir, other example बोल रहा है मोनोहेलाइड के, कौन कौन से है मोनोहेलाइड के example? S two F two, S two C L two, S two B R two. ये स्टेटमेंट भी सही है। गलत कौन सा है? थर्ड वाला है। गलत कौन सा है? थर्ड वाला है। जल्दी आइए। हर एक डायमेंशन पकड़ लिया है, जहां ना पहुंचेगा एग्जामिनर वहां पहले पहुंचूंगा मैं, और मेरे संग संग, मेरे संग संग तुम भी आते चलो पीछे। बोलो आ रहे हो पीछे, दिख रहे हो ना मुझे? चलो कमेंट सेक्शन बताना सर मेरे संग संग आ रहे हो या नहीं। बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलो अगली कहानी, H2O is liquid, H2O liquid होता है, वजह है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, H2S gas होता है, वजह क्या है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग इन वाटर सही है बिल्कुल। Van der Waal force in H2S, yes, H2S में वॉन्डर वॉल फोर्स पाया जाता है, ये स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है। One water molecule is surrounded by four other water molecule, बिल्कुल सही है, ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सारे स्टेटमेंट सही हैं। तो भैया सारे स्टेटमेंट सही है, मतलब H2O liquid है, H2S gas है, वजह क्या है? H2O liquid है, इसकी वजह है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है, H2S gas है, इसकी वजह क्या है? उसमें वॉन्डर वॉल फोर्स, और एक वाटर मॉलिक्यूल चार और वाटर मॉलिक्यूल से घिरा होता है, ये तीनों स्टेटमेंट इसको सेटिस्फाई कर रही है, तो all should be the answer. All क्या होगा अपना आंसर होगा, ऑल क्या होगा अपना आंसर होगा। This is question number 47। Just हम 50 कंप्लीट करने वाले हैं, जस्ट 50 कंप्लीट करने वाले हैं, क्लियर है? मैंने P ब्लॉक के आपको 100 MCQ नहीं कराए, याद रखना, मैंने 15, 16, 17, 18 सबको अलग-अलग पकड़ा है, क्लियर है? नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेरा HCl की रिएक्शन जब हम ऑक्सीजन के साथ करेंगे तो हमें मिलता है 2Cl2 और वाटर। ये क्लोरीन बनाने की मेथड ऑफ प्रिपरेशन होती है जिसे हम कहते हैं डीकन प्रोसेस, जिसे हम क्या कहते हैं? Deacon process. और डीकन प्रोसेस में कैटलिस्ट कौन यूज होता है, याद रखिएगा। डीकन प्रोसेस में कैटलिस्ट V2O5 नहीं, तुम तो कॉन्टैक्ट प्रोसेस में यूज होते हो, तुम तो कॉन्टैक्ट प्रोसेस में यूज होते हो। चारकोल नहीं, रोडियम प्ला, प्ला, और प्लेटिनम गॉस तुम ओस्टवाल्ड प्रोसेस में यूज होते हो, तुम भी नहीं हो, तुम भी नहीं हो, तुम भी नहीं हो, ठीक है। CuCl2, yes, answer should be CuCl2। Answer क्या होगा यहाँ पर? कैटलिस्ट यूज होगा CuCl2, तो answer should be CuCl2। उतारो जल्दी, बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाएं। चलो जी, नेक्स्ट है विच ऑफ द फॉलोइंग, निम्नलिखित में से कौन do not react with oxygen directly, oxygen से डायरेक्टली रिएक्शन कौन नहीं करता है। याद रखिएगा ऑक्सीजन से डायरेक्टली रिएक्शन कौन नहीं करते हैं, प्लैटिनम और गोल्ड। प्लैटिनम और गोल्ड ऑक्सीजन से कभी भी डायरेक्टली रिएक्शन नहीं करते हैं, ठीक है। चलो ये नोबल मेटल होती है, जिंक कर लेगा, टाइटेनियम कर लेगा, प्लैटिनम कभी भी नहीं करेगा, आयरन भी कर लेगा, ये तो सीधी सी बात है, रस्टिंग ऑफ आयरन में अपन देख चुके हैं। तो कभी भी प्लैटिनम ऑक्सीजन से डायरेक्टली रिएक्शन नहीं करता। This is question number 49। आ गए यहां तक, this is question number 49। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है 50, न्यूट्रल ऑक्साइड कौन कौन से हैं। मैंने पूरी एक कहानी बताई थी न्यूट्रल ऑक्साइड कौन कौन से होते हैं, CO, NO और N2O अपने न्यूट्रल ऑक्साइड है। कौन कौन है न्यूट्रल ऑक्साइड है? CO, NO, N2O। तो ऑल आंसर CO भी दिया है, NO भी दिया है, N2O भी दिया है, तो answer should be all. Answer क्या होगा? ऑल होगा। आंसर क्या होगा? ऑल होगा। इसी के साथ 50 कंप्लीट। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
CrO3 is which type of oxide? NCERT में दिया हुआ है CrO3। अब जहां आपको लिखा रहता है कि भैया metal in higher oxidation states are acidic in nature, मैंने अभी आपको बताया था क्रोमियम को अगर आप देखोगे, क्रोमियम को X मान लिया, oxygen minus two into three is equal to zero. अगर क्रोमियम को आप देखोगे तो ये प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में दिख रहा है। और metal in higher oxidation state कैसे होते हैं? एसिडिक नेचर के होते हैं, तो this should be acidic in nature. Metal हमेशा हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में एसिडिक होते हैं, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में बेसिक नेचर के होते हैं। क्लियर है? तो CrO3 is acidic in nature. CrO3 कैसा होगा अपना? एसिडिक होगा नेचर में। चलो लिखा, मारा है स्क्रीनशॉट, खिचिक खिचिक। चलो जी नेक्स्ट है consider the statement, consider the following statement. Pb3O4 is mixed oxide, बिल्कुल सही है। Fe3O4 is mixed oxide, बिल्कुल सही है। मैं बताते चल रहा हूं, बार बार बताते चल रहा हूं, ये मिक्स्ड ऑक्साइड है। Al2O3 is amphoteric oxide, ये स्टेटमेंट भी सही है। और कैल्शियम का oxide group two, group two oxidation state plus two है, metal in lower oxidation state basic in nature, ये स्टेटमेंट भी सही है। सारे स्टेटमेंट सही है, तो all are correct statement, all are correct statement, सारे स्टेटमेंट आपके सही हैं, कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है। मिक्स्ड ऑक्साइड ऐसे ऑक्साइड जिसमें मेटल दो डिफरेंट डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट में पाई जाती है उन्हें कहते हैं मिक्स्ड ऑक्साइड। तो ऑल आर करेक्ट, सारे के सारे स्टेटमेंट करेक्ट है। बढ़ जाएं आगे, बढ़ जाएं आगे। चलो नेक्स्ट है अपना इन डीकंपोजिशन ऑफ ओजोन। जब आप ओजोन का डीकंपोजिशन करते हैं, मान लीजिए ये ओजोन है, इसका डीकंपोजिशन आप कर रहे हैं। जब ओजोन का डीकंपोजिशन होगा कैसी रिएक्शन होगी ये हमेशा याद रखना, डेल एच कैसा होता है इस केस में। ओजोन का बनना एंडोथर्मिक रिएक्शन है, इसीलिए हम साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देते हैं ओजोनाइजर में। तो ओजोन का टूटना कैसा होगा, ओजोन का अगर बनना एंडोथर्मिक है तो टूटना एक्सोथर्मिक होगा, ठीक है। दूसरी चीज, ये रिएक्शन ओजोन का टूटना एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, तो डेल एस कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। डेल एस कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। और रिएक्शन अपने आप होती है तो गिब्स फ्री एनर्जी कैसी आएगी, निगेटिव आएगी। तो याद रखिएगा del H negative, del S positive, del G negative, all statements are correct. NCERT में ओजोन का जो पैरा है मैंने उसे कवर कर दिया यहाँ पे। एनसीईआरटी में ओजोन का जो पैरा है मैंने उसे यहाँ पे कवर कर दिया। बढ़ जाए आगे, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेरा चूज द इनकरेक्ट ऑप्शन। आपको इनकरेक्ट ऑप्शन चूज करना है। दिया हुआ है आपके पास alpha sulphur is stable below 369 kelvin. अब ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए मेरे पास है अल्फा सल्फर जिसे अपन कहते हैं रोम्बिक सल्फर, और बीटा सल्फर जिसे अपन नाम देते हैं मोनोक्लिनिक सल्फर, मोनोक्लिनिक सल्फर। याद रखने का तरीका मैंने आपको बताया था, we are students of and I am a teacher of Magnet Brains, तो इसको याद करने का तरीका एमबी करके याद कर लो आप। अब मैंने ये कहा था कि अगर 369 केल्विन से आपने ज्यादा टेम्परेचर कर दिया, ज्यादा मोर टेम्परेचर कर दिया, तो दिल मांगे मोर, दिल मांगे मोर, मोर, दिल मांगे मोर, याद करना, दिल मांगे मोर, दिल मांगे मोर। अगर मोर टेम्परेचर है, मोर टेम्परेचर है तो मोनोक्लिनिक आपका डोमिनेंट स्पीसीज हो जाएगा, मोनोक्लिनिक बनने लगे। और अगर 369 केल्विन से कम टेम्परेचर कर दिया आपने, 369 केल्विन से कम टेम्परेचर कर दिया आपने, तो आपको मिलेगा रोम्बिक। क्या मिलेगा? रोम्बिक, ठीक है। और मैं ये कहा था मैंने कि 369 केल्विन टेम्परेचर पर, केल्विन याद रखना, आपका रोम्बिक भी पाया जाता है, रोम्बिक भी पाया जाता है और मोनोक्लिनिक भी पाया जाता है। कौन पाया जाता है? मोनोक्लिनिक भी पाया जाता है, मोनोक्लिनिक भी पाया जाता है, दोनों पाए जाते हैं। तो क्या होगा? Alpha sulphur is stable, alpha sulphur is stable below 369 kelvin, below 369 kelvin बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Beta sulphur is stable above 369 kelvin, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। 369 केल्विन इज ट्रांजिशनल टेम्परेचर, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Beta sulphur is stable below 369 kelvin, beta sulphur is stable below 369 नहीं, बीटा सल्फर कब स्टेबल होगा? जब टेम्परेचर ग्रेटर देन 369 केल्विन होगा। तो लास्ट स्टेटमेंट अपना गलत हो गया, आंसर क्या होगा? डी। आंसर क्या होगा अपना? डी होगा। क्लियर है? हर एक लाइन पकड़ी है बेटा, गारंटी है, बाहर से कुछ नहीं आएगा। अरे समझ गए ना बच्चों। Next, SO2 act as a oxidising agent और रिड्यूसिंग एजेंट। समझिएगा, जब SO2 को आप पानी में डालते हैं, SO2 को पानी में आप डालते हैं तो ये बनाता है अपना H2SO4 और दो हाइड्रोजन, नेसेंट हाइड्रोजन निकलते हैं। और इसकी वजह से ये किसके जैसे काम करता है? इसकी वजह से ये काम करता है रिड्यूसिंग एजेंट जैसे। तो H SO2 work as a reducing agent, ना कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। किसके जैसे काम करता है ये? रिड्यूसिंग एजेंट जैसे काम करता है, ठीक है। या इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, ये तो चलो ब्लीचिंग एक्शन की रिएक्शन हो गई कि भैया ये जो नेसेंट हाइड्रोजन निकला ये सामने वाले को क्या कर देगा, सामने वाले को क्या कर देगा, ब्लीच कर देगा। इसको ऐसा समझ जाइए, सामने वाले को ये क्या करेगा, SO2 सामने वाले को रिड्यूस करेगा, क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, या इस वजह से भी ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो SO2 क्या है, एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, लेकिन इसी का बड़ा भाई ओजोन कैसा था, अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था। अब बोल रहा है the bleaching action of SO2, अब ये ब्लीचिंग एक्शन की बात करते हैं। Bleaching action of SO2 is due to, अब भी मैंने बताया SO2 को पानी के साथ रिएक्शन करिए, कराई अपन ने, अपने को क्या मिला, H2SO4 मिला, और क्या निकल गई, नेसेंट हाइड्रोजन निकल गई, नेसेंट हाइड्रोजन निकल गई। इस हाइड्रोजन की वजह से किसके जैसा काम करता है, नेसेंट हाइड्रोजन क्या कराएगी, जो कलरलेस सब्सटेंस है, कलरलेस सब्सटेंस, ये लाल गुलाब, लाल गुलाब, ठीक है, लाल गुलाब, इस लाल गुलाब को वो सफेद गुलाब, ये देखो, ये देखो मैं सफेद कलर चुन रहा हूं, ये सफेद गुलाब, ये सफेद गुलाब, दिखा आपको, दिख तो नहीं रहा होगा सफेद गुलाब, दिखा नहीं दिखा ना सफेद गुलाब, इसको सफेद गुलाब में कन्वर्ट कर दी, और कुछ देर बाद वापस, कुछ देर बाद ये वापस, ये मेरा मानने का तरीका है, याद कराने का तरीका, वापस लाल गुलाब। मतलब ये चीज भी इससे याद रखना कि सर इसका ब्लीचिंग एक्शन रिडक्शन की वजह से होता है और टेम्पररी होता है। कैसा होता है, टेम्पररी होता है, याद रखना, इसीलिए ये एग्जांपल दिया मैंने, ठीक है। चलो, तो the bleaching action of SO2 is due to reduction, किस वजह से होता है, रिडक्शन की वजह से होता है। चलो मार लो नोट डाउन। नेक्स्ट है bleaching action of SO2 is temporary होता है, परमानेंट नहीं। इसका ब्लीचिंग एक्शन कैसा होता है, टेम्पररी होता है, परमानेंट नहीं। क्वेश्चन बनाते गया हूं मैं बस बिना सोचे एनसीईआरटी की लाइन पकड़ पकड़ के। नेक्स्ट क्वेश्चन, H2SO4, H2SO4 कैसा है, एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बिल्कुल सही है। एक अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, बिल्कुल सही है। एक अच्छा लो वोलेट, मतलब लो वोलेटाइल होता है, बिल्कुल सही है। सारे स्टेटमेंट सही है, H2SO4 के सारे स्टेटमेंट सही है। ये एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट भी है, लो वोलेटाइल होता है, सारे स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। चलो next question, which of the following represent the correct order of melting point of hydrides of group 16। याद रखिएगा आपके मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर तो ये होना चाहिए था, H2O से ज्यादा H2S, क्योंकि नीचे साइज बढ़ता जा रहा है, वॉन्डरवॉल फोर्स बढ़ता जाएगा, H2SE फिर H2TE, H2TE। लेकिन वाटर में हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है और इसका मेल्टिंग पॉइंट, इसका मेल्टिंग पॉइंट बढ़ जाता है, इसका मेल्टिंग पॉइंट बढ़ जाता है और वाटर इधर आ जाता है, वाटर किधर आ जाता है, इधर आ जाता है, यहां से हट गया। तो H2S फिर H2SE फिर H2T फिर H2PO। H2O सबसे ज्यादा नहीं, देखो सल्फर फिर सेलेनियम फिर टेल्यूरियम और H2O इससे भी ज्यादा, टेल्यूरियम से भी ज्यादा, सल्फर सेलेनियम टेल्यूरियम। तो आंसर क्या होना चाहिए, सी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए, सी होना चाहिए। करा नोट डाउन इसे कि क्यों इसका एक्सेप्शनल आपको मेल्टिंग पॉइंट देख, अ, मेल्टिंग पॉइंट देखने क्यों मिल रहा है, वजह हाइड्रोजन बॉन्डिंग।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, which of the following statement, ऐसी कौन सी स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट है about the hydride of, is correct about the hydride of group 16 element. चलिए देखते हैं कौन सी करेक्ट है, ठीक है। अब हाइड्राइड कौन कौन से होते हैं पहले ये देख लो, H two O, water, H two S, H two S E, H two T E and H two P O, ये अपने हाइड्राइड होते हैं ग्रुप 16 के, ठीक है। अब अगर आप देखेंगे एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ के बारे में बात करेंगे तो साइज नीचे जाने पे बढ़ता जाता है, ऑक्सीजन का साइज छोटा, सल्फर का साइज और बढ़ गया तो बॉन्ड लेंथ और बढ़ गई, सेलेनियम का साइज और बढ़ गया बॉन्ड लेंथ और बढ़ गई, टेल्यूरियम का साइज और बढ़ गया बॉन्ड लेंथ और बढ़ गई, पोलोनियम का साइज और बढ़ गया बॉन्ड लेंथ और ज्यादा बढ़ गई। मतलब मैं ये कहूंगा कि भैया नीचे जाने पे बॉन्ड लेंथ बढ़ती जा रही है। तो एसिडिक कैरेक्टर कैसे डिफाइन होता है? जो जितनी आसानी से हाइड्रोजन दे दे वो उतना अच्छा एसिड, वो उतना अच्छा एसिड। तो फिर तो सर ये सबसे आसानी से हाइड्रोजन आयन दे रहा है क्योंकि बॉन्ड लेंथ ज्यादा है और ये कम दे रहा है, मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ नीचे जाने पे इंक्रीज हो रही होगी, बिल्कुल सर। दूसरा आ, मतलब H2O से ज्यादा H2S, H2S से ज्यादा H2SE, H2SE से ज्यादा H2TO, PO, आ, तो वाटर फिर H2S फिर H2SE फिर H2TE। चलो PO के बारे में बात नहीं कर रहा है तो कोई बात नहीं, नीचे जाने पे एसिडिक कैरेक्टर बढ़ रहा है, बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा क्या, ऑर्डर ऑफ थर्मल स्टेबिलिटी, किसकी बात करें अपन, थर्मल स्टेबिलिटी की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, थर्मल स्टेबिलिटी इसको ऐसे समझिए, दो मॉलिक्यूल जब पास में होंगे, जब दो मॉलिक्यूल पास में होंगे तो ज्यादा स्टेबल होंगे, सीधी सी बात है ना, मैं किसी के पास हूं तो ज़्यादा स्टेबिलिटी है, लेकिन दूरी, मैं यहाँ तू वहाँ, जिंदगी है कहाँ, दूरी बढ़ गई, दूरी बढ़ गई मतलब स्टेबिलिटी घट गई। अगर मैं थर्मल स्टेबिलिटी की बात करूं तो ये देखो, ये दोनों मॉलिक्यूल पास में है, ज़्यादा स्टेबल होगा, ये दोनों मॉलिक्यूल पास में ज़्यादा स्टेबल होगा, लेकिन नीचे जैसे जैसे जाएंगे थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी, नीचे जैसे जैसे जा-, जाते जाएंगे थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। तो ऑर्डर ऑफ थर्मल स्टेबिलिटी नीचे जाने पर डिक्रीज हो रही है, एच टू ओ की सबसे ज़्यादा एच टू एस, फिर एच टू एस फिर एच टू टी, ये स्टेटमेंट भी सही है। Order of melting and boiling point, आप हाइड्राइड में जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे साइज बढ़ता जाता है, साइज बढ़ता जाता है एलिमेंट का, ठीक है, साइज बढ़ता गया तो वॉन्डर वॉल फोर्स बढ़ता जाएगा, वॉन्डर वॉल फोर्स बढ़ता गया तो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ते जाएंगे। लेकिन वाटर में क्या पाया जाता है, वाटर में क्या पाया जाता है, वाटर में पाई जाती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और इस, ये उठ के यहां आ जाता है, ये उठ के यहां आ जाता है, तो ऑर्डर क्या होना चाहिए, एच टू ओ सबसे ज्यादा, फिर एच टू, पोलोनियम के बारे में बात नहीं करी, फिर एच टू टी ई, फिर एच टू एस ई, फिर एच टू एस, ये ऑर्डर होना चाहिए थर्मल स्टेबिलिटी का, ये स्टेटमेंट भी सही है। मतलब सर जितने भी स्टेटमेंट है ये करेक्ट है, इसीलिए ऑल ऑफ द अबव अपना क्या होगा, आंसर होगा। पूछा गया which of the following statement is correct about the hydride of group 16, answer should be all of the above. Clear है, answer should be all of the above, clear है। बढ़ जाऊं आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, ozone on reacting with K I. Ozone की आप रिएक्शन करेंगे के आई के साथ, ठीक है, के आई के साथ, ठीक है, किसके, किस मीडियम में, न्यूट्रल मीडियम में, किस मीडियम में, न्यूट्रल मीडियम में क्या प्रोड्यूस करता है, क्या प्रोड्यूस करता है। चलो जो भी लिखा है मैं इस पे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ओजोन एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इस के आई को कन्वर्ट कर देगा किसमें, आयोडीन को कन्वर्ट कर, आई निगेटिव को कन्वर्ट कर दिया इसने आई टू में, माइनस वन से कहां चला गई, ये जीरो पे चली गई। फ्री स्टेट में ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होती है, ये आयोडीन में चली गई। इसके अलावा हमें क्या मिला, इसके अलावा जो दो के हैं और ये ओ एच हमें क्या मिल गया, टू के ओ एच मिल गया, और हमें क्या मिल गई, ऑक्सीजन गैस मिल गई। हमें क्या मिल गई, ऑक्सीजन गैस मिल गई। आप देख पा रहे होंगे कि ozone on reacting with K I on neutral medium produces क्या क्या प्रोड्यूस कर रहा है, के आई ओ थ्री नहीं, के के O H, yes K O H iodine दिया है क्या, नहीं, तो आंसर क्या होगा, बी। आंसर क्या होगा, बी। आइए जल्दी, आंसर क्या होगा, बी। आइए जल्दी, ये कुछ चीजें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर इस चीज में क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूंगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास क्वेश्चन नंबर 62। आपको आइडेंटिफाई करना है correct sequence of increasing number of pi bond. अब एक चीज याद रखिएगा, कभी भी डबल बॉन्ड होता है तो इसमें एक सिग्मा बॉन्ड होता है, एक पाई बॉन्ड होता है, एक सिग्मा एक पाई, ठीक है। और ट्रिपल बॉन्ड जब भी होता है उसमें एक सिग्मा होता है, दो पाई होते हैं, और सिंगल बॉन्ड में हमेशा एक सिग्मा होता है। चलो चेक करते हैं in the structure of the following molecule. आपके पास है H two S two O six. चलो इसका स्ट्रक्चर बनाया मैंने, ठीक है। सल्फर ग्रुप 16 का मेंबर है, वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, 6 इलेक्ट्रॉन, एक से ओ जोड़ा, एक से ओ जोड़ा, यहां क्या जोड़ दिया, ओ एच, ठीक है। सल्फर ग्रुप 16 का मेंबर, एक से ओ जोड़ा, एक से ओ जोड़ा और एक जोड़ दिया ओ एच। क्या मेरा स्ट्रक्चर बन गया, एच टू एस टू, एक दो तीन चार पांच छह, yes sir, H two S two O six. कितने पाई बॉन्ड है, एक पाई, ये दो पाई, डबल बॉन्ड में एक सिग्मा एक पाई होता है, तो ये तीन पाई, ये चार पाई, इसमें चार पाई बॉन्ड है, चार पाई बॉन्ड है, ठीक है सर। पहले वाले में चार पाई बॉन्ड है, पहले वाले में चार पाई बॉन्ड है। दूसरे वाले को देखते हैं, दूसरे वाले को देखते हैं। आपके पास है H two S O three sulphurous acid. Sulphurous acid का स्ट्रक्चर कैसा होता है, एक अकेला एसिड है जिसमें लोन पेयर पाया जाता है, ठीक है। ये O, ये ओ एच और ये हो गया आपका ओ एच। कितने पाई बॉन्ड देखने मिल रहे हैं आपको, एक पाई बॉन्ड देखने मिल रहा है। कितना देखने मिल रहा है, एक ही पाई बॉन्ड देखने मिल रहा है, मतलब ये दूसरे वाले में एक पाई बॉन्ड देखने मिल रहा है। आपको किसमें जमाना है, identify the correct sequence of increasing, increasing order में आपको जमाना है। चलो तीसरे वाले को देखता हूं मैं, एच टू एस ओ फाइव। चलो H two S O five का स्ट्रक्चर बना है, H two S two O five है, ठीक है। ये ओ, ये ओ, ये ओ एच, दूसरा है ये एस, ठीक है, ये ओ और ये ओ एच। क्या बन गया मेरा स्ट्रक्चर, H two S two.
एक दो तीन चार पांच, यस सर, और ये यहाँ लोन पेयर आ गया, या यहाँ लोन पेयर आ गया, ये इसका स्ट्रक्चर बन गया। आप देखिए पाई बॉन्ड इसमें कितने देखने मिल रहे हैं, इसमें कितने देखने मिल रहे हैं, एक दो तीन, इसमें तीन पाई बॉन्ड देखने मिल रहे हैं मुझे, और ये मेरा तीसरा वाला, मतलब सबसे कम किसमें है, सेकंड वाले में है, सबसे कम किसमें है, सेकंड वाले में है। फर्स्ट, आ, ये ऑप्शन सही नहीं लग रहा है मुझे, इंक्रीजिंग ऑर्डर में जमाना था। सबसे कम अपन इसको करेक्ट कर लेते हैं, सबसे कम सेकंड वाले में है, ठीक है। उसके बाद किसमें देखने मिल रहे हैं, उससे ज्यादा थर्ड वाले में देखने मिल रहे हैं, थर्ड वाले में देखने मिल रहे हैं, और फिर फर्स्ट वाले में देखने मिल रहे हैं, फिर फर्स्ट वाले में देखने मिल रहे हैं। आंसर ए कर लीजिएगा, सबसे कम किसमें देखने मिल रहे हैं, सेकंड वाले में, फिर उससे ज्यादा नहीं नहीं नहीं, सबसे कम फर्स्ट वाले में देखने मिल रहे, सेकंड वाले में देखने मिल रहे हैं वन पाई, तो आंसर सेकंड वाले में, फिर आपको थ्री पाई थर्ड वाले में, थर्ड वाले में, और फिर फर्स्ट वाले में। तो second, third and first, answer correct क्या होना चाहिए, सेकंड, फिर थर्ड एंड फिर first. This should be the answer, second, third and first. जल्दी आइए, ये आंसर टिक कर दीजिए, ये आंसर टिक कर दीजिए। क्लियर है, क्लियर है, कॉन्सेप्ट बनना चाहिए बस। चलो सर क्लियर हो गया, बढ़ जाएं, नोट डाउन करा, स्क्रीनशॉट मारा खिचिक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना। नेक्स्ट है व्हेन ऑक्सीजन पास, जब ऑक्सीजन को आप पास करेंगे Na2SO3 के साथ, जब आप ऑक्सीजन को Na2SO3 से पास करेंगे तो वो कन्वर्ट होता है Na2SO4 में, तो we will get Na2SO4, Na2SO4, answer should be first. जब आप ऑक्सीजन को Na2SO3 के ऊपर पास करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा और किस में कन्वर्ट हो जाएगा, Na2SO4 में कन्वर्ट हो जाएगा। कोई रॉकेट साइंस नहीं होना चाहिए क्वेश्चन में, आंसर नोट डाउन कर लीजिए। बढ़ जाएं, चलिए बढ़ते हैं सर। ग्रुप 16 की इतनी वैरायटी करा दी है कि कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। Ozone is obtained from oxygen, ozone से आपको क्या बनाना है, ऑक्सीजन बनाना है। तो ध्यान दीजिए, मैंने तीन molecule, ozone is obtained from oxygen, तीन मॉलिक्यूल ऑक्सीजन लिए, ऑक्सीजन से ओजोन बनाना है, ठीक है। ऑक्सीजन से दो मैंने ओजोन के मॉलिक्यूल बनाए। अब याद रखिएगा ये प्रोसेस कैसी होती है, ये प्रोसेस होती है एंडोथर्मिक। कैसी होती है, एंडोथर्मिक होती है। एंडोथर्मिक होती है तो सर हमें साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देना पड़ता है, साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देना पड़ता है, बार बार देख चुके हैं अपन, साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज देना पड़ता है। किसमें देना पड़ता है, ओजोनाइजर में देना पड़ता है। किसमें देने पड़ता है, ओजोनाइजर में देना पड़ता है, ठीक है। तो ozone is obtained from oxygen by oxidation at high temperature नहीं, By oxidation using a catalyst नहीं, बाय साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज। किससे बनाते हैं अपन? साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज से बनाते हैं अपने ओजोन को। तो प्लीज नोट डाउन करें question number 64, by silent electric discharge we can form the ozone, by we can form the ozone. और ये कैसी रिएक्शन है? एंडोथर्मिक रिएक्शन। कैसी रिएक्शन है? एंडोथर्मिक, मतलब जिसमें के लिए हमें हीट देना पड़ रहा है, इसीलिए साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज का अपन यूज कर रहे हैं। लिख लिया, बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट है अपना ozone with K I solution produces. बार बार वही क्वेश्चन, के आई सॉल्यूशन के साथ हमने एच टू ओ मीडियम ले लिया, अपना क्या मिला? अपना आई टू मिला। सबसे पहले के आई किस में गया? आई टू में गया। और क्या मिल गया? के ओ एच मिल गया। और क्या मिल गया अपने को? ऑक्सीजन मिल गया। मतलब आप देख सकते हैं ओजोन जब रिएक्ट करेगा के आई के साथ तो हमें क्या क्या मिलेगा? क्लोरीन मिलेगा नहीं, एच आई मिलेगा नहीं, आई ओ थ्री मिलेगा नहीं, हमें क्या मिलेगा? आयोडीन मिलेगा। हमें क्या मिलेगा? आयोडीन मिलेगा। इस ये रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है, हमें क्या मिलेगा? आयोडीन मिलेगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ाता हूं कहानी को। क्लियर है? चलिए ध्यान दीजिएगा। Next, which of the following is acidic in nature? Acidic in nature, चलो खुद ही बताइए। SO3, this is non metallic oxide, non metallic oxide, non metallic oxides are acidic in nature, non metallic oxides are acidic in nature, acidic in nature. ठीक है सर, रट चुका है हमें थंब रूल। कमेंट सेक्शन में बताना कि मैंने क्या ग्रुप 16 के सारे एमसीक्यू रटवा दिए। यस सर। तो SO3, N2O, N2O sir neutral होता है, CONO, N2O neutral oxide होते हैं, कहानी खत्म। BeO सर एम्फोटेरिक होता है, एम्फोटेरिक होता है, ग्रुप 1 और ग्रुप 2 में एक ही है जो बेसिक नहीं होता वो है बीईओ, जो कि एम्फोटेरिक नेचर का होता है। HgO मरकरी का ऑक्साइड है, मरकरी का ऑक्साइड है, ठीक है, ये कैसा होगा? बेसिक नेचर का होगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया? ए। कौन सा है? सिर्फ, अ, अपना non metallic oxides are acidic in nature, अपना हो गया SO3 is acidic in nature. Please note down करें। आइए आइए जल्दी फास्ट, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, match the formulas, match the formulas of oxides given in column 1, given in column 1 with the type of oxide given in column 2। देखो मैंने आपको बताया था कि भैया जो अपने टर्म 1 के पेपर होने वाले हैं उसमें इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, और ये क्वेश्चन तो नीट और जेई के लिए इंपॉर्टेंट है ही, पहले ही बोल चुका हूं। टर्म 1 में मैच द कॉलम हो गया अपना, असर्शन रीजन हो गया, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलो Pb3O4 क्या बोला था मैंने, Fe3O4, Pb3O4 कैसे होते हैं? मिक्स्ड ऑक्साइड होते हैं क्योंकि इसमें मेटल दो अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट में पाई जाती है। N2O, CONO, N2O neutral oxide होते हैं, ठीक है sir. Mn2O7 metal in higher oxidation state acidic nature की होती है, और Bi2O3 metallic oxide basic nature के होता है लो ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो A को 4 से मिलाओ, B को 1 से मिलाओ, C को 2 से मिलाओ और D को 3 से मिलाओ। आंसर हो गया B, आंसर हो गया B। जल्दी आइए, जल्दी आइए, आंसर हो गया B। जल्दी आइए, क्लियर है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ जाऊं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, Match the items of column 1 and column 2 and mark the correct option. H2SO4, H2SO4, ठीक है, H2SO4 का यूज स्टोरेज बैटरीज में किया जाता है। किसमें किया जाता है? स्टोरेज बैटरीज में किया जाता है। CCl3NO2, ध्यान दीजिएगा, CCl3NO2 ये किसके जैसे काम करता है? टीयर गैस जैसे काम करता है। किसके जैसे काम करता है? टीयर गैस जैसे काम करता है। कैसे बनता है? जब आप क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन, जब आप क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन, क्लोरोफॉर्म क्या होता है अपना? CSCl3 होता है, CSCl3 होता है। जब आप क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन, क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन नाइट्रिक एसिड के साथ कर दो, नाइट्रिक एसिड क्या होता है? HNO3 होता है, HNO3 होता है। आप H, H और O निकाल दो, आपको मिल गया CCl3, CCl3, NO2, NO2 और क्या निकल गया? H2O। ये किसके जैसे काम करता है? ये किसके जैसे काम करता है? टीयर गैस जैसा काम करता है, ठीक है। तो A का हो गया, A का हो गया 4, B का हो गया 3, क्लोरीन पूरी Chemistry में highest electron gain enthalpy chlorine की पाई जाती है। आप बोलेंगे सर फ्लोरीन की पाई जाना चाहिए, फ्लोरीन की पाया जाना चाहिए, लेकिन पाई किसकी जाती है? क्लोरीन की पाई जाती है। क्यों पाई जाती है क्लोरीन की हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी? क्यों? क्योंकि फ्लोरीन में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होने लगता है, तो एक इलेक्ट्रॉन ये नहीं लेता है, तो आंसर क्या होगा? क्लोरीन। तो हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पाई जाती है। और सल्फर कहाँ का मेंबर? ग्रुप 16, जिनको कहते हैं कैल्कोजन। तो सी का क्या हुआ? 1 हुआ, और डी का क्या हुआ? डी का क्या हुआ? 2 हुआ। डी का क्या हुआ? 2 हुआ। तो आंसर शुड बी ए। 68 का ए। जल्दी आइए, जल्दी आइए, सारी वैरायटी कवर करना है। ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चन लेके आया हूं मैं आपके सामने, ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चन लेके आया हूं मैं सामने। बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट है मेरा assertion, both rhombic and monoclinic sulphur, बताया मैंने, exist as acid but oxygen exist as O2। बिल्कुल सही है, ऑक्सीजन डाई मॉलिक्यूल होता है लेकिन सल्फर ऑक्टा मॉलिक्यूल होता है, और ऑक्टा मॉलिक्यूल का शेप कैसा होता है? क्राउन शेप स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। ऑक्सीजन बनाता है p pi p pi multiple bond due to small size, due to small size and small bond, bond length बिल्कुल सही है, ये स्मॉल साइज का होता है और स्मॉल बॉन्ड लेंथ होती है, बिल्कुल सही है। But p pi p pi bonding is not possible in sulphur. Sulphur में पी पाई पी पाई बॉन्डिंग नहीं पाई जाती क्योंकि इसका साइज बढ़ जाता है और बॉन्ड वीक पड़ जाता है। असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, लेकिन एक दूसरे से ये इनका कोई कॉम्बिनेशन नहीं है, तो आंसर होगा B. Both assertion and reasons are correct statement, but reason is not the correct explanation of the assertion. आइए आंसर पे, आइए आंसर पे, आइए आंसर पे। आंसर होगा बी। आंसर क्या होगा? बी होगा। 69 का आंसर बी। बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं।
नेक्स्ट है मेरा SF6 can not be hydrolyse. Yes, SF6 exceptionally stable होता है। SF6 की आप बात करेंगे ये कैसा होता है? एक्सेप्शनली स्टेबल होता है, एक्सेप्शनली स्टेबल होता है। अगर ये एक्सेप्शनली स्टेबल होता है ड्यू टू स्टीयरिक रीजन तो भैया इसमें हाइड्रोलिसिस जैसी रिएक्शन होती नहीं है। Can not be hydrolyse, uh, hydrolysed but SF4 can be, सही स्टेटमेंट है, बट SF4 can be, ठीक है। Six fluorine atom, six fluorine atom in SF6, SF6, SF6 का आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो सबसे पहले स्ट्रक्चर बनाने के लिए हाइब्रिडाइजेशन चेक करना पड़ेगा। हाफ कितने मोनोवैलेंट एटम जुड़े हैं? 6, ग्रुप 16 का मेंबर है सल्फर तो 6, 12 बाय 2, 12 बाय 2 मतलब 2 मतलब 6, 6 मतलब S P three D two hybridization. और शेप कैसा आएगा? Octahedral, S F F F F F, ये ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर है। ये जो 6 फ्लोरीन एटम है, ये जो 6 फ्लोरीन एटम है, ये जो 6 फ्लोरीन एटम है, ठीक है, 6 फ्लोरीन एटम है in SF6 prevent the attack by H2O on sulphur atom of SF6। Assertion भी सही, रीजन भी सही और उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है कि SF6 hydrolyse नहीं होता क्योंकि वाटर के अटैक को ये 6 फ्लोरीन मॉलिक्यूल रोकते हैं क्योंकि सल्फर छोटा होता है साइज में, बच्चे को बचा के रख रहे हैं ये लोग। तो असर्शन भी सही, रीजन भी सही और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है असर्शन का। तो आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। <clears throat> आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। ये 100 MCQ की सीरीज में जितने 70 पॉसिबल क्वेश्चन हो सके मैं आपके सामने लेके आया, क्योंकि मैंने ये नहीं बोला कि P-Block में मैंने P-Block को ग्रुप 15 16 में डिवाइड कर दिया। जितने पॉसिबल क्वेश्चन एनसीईआरटी से बन सकते थे मैंने सारे आपके सामने ला दिए ताकि आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकें। और बच्चों मैं आखिरी में यही बात कहना चाहूँगा, ये जितने भी MCQ हैं, आप नीट जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप टर्म 1 एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, सारे के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, magnet brains आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियो लेके आता जा रहा है, आपको हमारे साथ बने रहना है। आपको यहाँ क्लास केजी से class 12 तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, फ्री वीडियोस प्रोवाइड किए जाते हैं। ये नहीं कि एक दो लेक्चर के वीडियो, आपको 100% फ्री मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है, हर चैप्टर का, हर कॉन्सेप्ट का। ये नहीं कि चैप्टर हम बता रहे हैं, हम आपके लिए एग्जाम पैटर्न बेस्ड वीडियोस, जितने MCQ बेस्ड वीडियोस है वो हम आपके लिए लेके आते जा रहे हैं, ठीक है। अब कई बार क्या होता है, जैसे 11 ट्वेल्थ दोनों मैं क्लासेस ले रहा हूं, ठीक है, और भी टीचर्स हैं जो रेगुलर बेसिस पे वीडियोस डाल रहे हैं, बहुत सारे वीडियोस होते हैं, कई बार हमें यूट्यूब पे नहीं मिल पाते हैं, तो आप हमारे वेबसाइट पे जा सकते हैं www.magnetbrains.com पे। जैसे ही आप जाएंगे आपको एक ऐसा पेज ओपन होगा, ऐसा पेज ओपन होगा। आपको class 12 पे या क्लास 11 पे, जो मैं दोनों क्लासेस ले रहा हूं, सिंगल क्लिक करना, मैं आपको पढ़ाता हुआ दिख जाऊंगा। ठीक है, जैसे ये क्लास 11 की प्लेलिस्ट है, आप इस पर टिक करेंगे, मैं आपको पढ़ाता हुआ दिखूंगा। और जैसे ही आपको इस पर क्लिक मारेंगे, सिंगल क्लिक से आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। प्रॉपर प्लेलिस्ट में अरेंज है। बच्चों का मेरे पास कमेंट आते हैं कि सर हमारे पास क्या हो रहा है कि सर पार्ट वन पार्ट टू कर दीजिए। आपको इसमें सिस्टमैटिक तरीके से वीडियोस मिल जाएंगे। सिंगल क्लिक से आप मुझे किसी भी चैप्टर में पढ़ाते हुए देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ये करना है, मैं यहाँ तू वहाँ वाली ज़िंदगी चल रही है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये जो सीरीज़ है कैसी चल रही है। और जिन बच्चों के कमेंट आए थे कि sir halo alkane halo arene जल्दी शुरू कर दीजिए, वो भी मैं जल्दी ही आपके सामने लेके आ, आने वाला हूं। पहले वन शॉट रिवीजन कराऊंगा, उसके बाद मैं आपके लिए क्या लेके आऊंगा, उसके MCQ लेके आऊंगा। और ये MCQ आपके कंपटीशन के लिए भी काफी ज्यादा जरूरी होंगे। बस मुझे कमेंट सेक्शन में इतना बताइए कि जो आज की कहानी हमने जोश और जुनून के साथ शुरू करी और खत्म करी वो आपको कैसी लगी। दूसरी चीज, क्या आप ग्रुप 17 के MCQ के लिए एक्साइटेड हैं? अगर हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के दीजिएगा। और जिन बच्चों तक ये वीडियोस पहुंचा सकते हैं उन तक ये वीडियो डिलीवर कराइए। आज की कहानी को इसी जोश और जुनून के साथ मैं यहीं विराम देता हूं। Thank you so much.